Smoking causes cancer, smoking kills. धुम्रपान से कार करोग होता है, धुम्रपान जान लेवा है. Consumption of alcohol is injurious to health. मदिरा पीना स्वास्थे के लिए हानिका रख है. Be safe, don't drink and thrive. सुरक्षित रहें, मदिरा पान करके काड़ी ना चलाएं. Drug consumption is injurious to health. नश्वा पदाधों का सेवन स्वास्थे के लिए हानिका रख है. नहीं, पहले मुझे काउंडर से मिलना है. कौन से काउंडर? अपना ओ, पल्ली वेल काउंडर. अच्छा, अपना ही काउंडर? हाँ, उनको ही. रिटार्ड होने के बाद, उनके साथ बिजनेस का पार्टनर में भी था. यह जो सांग सब्जियों को मार्केट से खरेद कर होल सेल में बेजते थे. अच्छा, ऐसा है क्या? उसी कारण से बीच-बीच में पनलिया कर जाता हूं. इसमें कुछ अच्छा लाब मिलता है के साथ? हाँ. हाँ, यह काउंडर के घर ही जाएंगे साथ. अब एच्छोर काई के इस पलनीविल काउंडर के सामने जूट बोलता है. पकड़ के बांद दो इसे. नहीं, नहीं, इनको कुछ मत कीजिए. काउंडर साब, इनको मारने से मना कीजिए. मत कीजिए ऐसा. इसको कुछ किया नहीं तो यह सुधरेगा नहीं. इसकी तो मैं? इनको रोकिये, काउंडर साब. नहीं, छोड़ दीजिए इने. बाप रे, ये कौन आया है? मास्टर जी, आप. आई आई अंदर आईए. आप अंदर जाईए. इसको जरा सबक सिखा क्याता हूं. बात का है, काउंडर जी? समस्या ये है, कि जो बगीचे में सारी सबजिया थी, वो बेच दी इस चोगर ने. अरे, जाने दो, माफ कर दो उसको. मास्टर जी, आप नहीं जानता है इसके बारे में. काउंडर जी, अरे, जाने दो उसे. जाओ, निकल जाओ, आप अंदर आईए. आईए भाई, ये आपके बारे में चर्चा किये बिना नहीं रहते. आप सौ साल जी हैं. अरे, भाग्यवान, पहले मास्टर जी को कॉफी पिलाईए. गनेश भी बेंगलोर में ही रहता है. हाँ भाई, अभी पढ़ाई खत्म करके शेयर मार्किट का बिजनेश शुरू किया है. लेकिन अभी तक कोई भी फाइदा नहीं मिला है. अरे, आप कॉफी पीजिये ना? वैसे, वल्ली, मास्टर साब के लिए मुर्गी का सालन तेयर करो. जाओ. अरे, नहीं, नहीं. दोपहर के पहले वापस चले जाने का ये सोच कर आया था मैं. आजी? हाँ. आजी, आप जो परसा देने वाले हैं उसे देकर चुका देंगे, ऐसे आप ही ने कहा था. क्या हुआ? क्या हुआ? हाँ, मैंने जो बात बोली थी, वो सही है, लेकिन… इस बार आप ऐसा मत बोलेगा. देखे, मामला बहुत कमभेर है. बड़ी लड़की के लिए कुछ रिष्टे आ रहे हैं. पिछली बार जब आया था, तो मैंने याद दिलाया था ना? आपकी तकलिफ मैं समझ रहा हूँ, मास्टर जी. लेकिन इस बार बहुत भहेंकर तूफान, हवा, बारिश, इन सब की वज़े से फसल बरबाद हो गई. बिसनेस पूरी तरह से नुकसान में चल रहा है. इसमें लाव के विशय के बारे में मैं नहीं मांग रहा हूँ, जो पैसे इन्वेस्टिमेंट के पहले दिया था. उस बारे में बोल रहा हूँ, आपने माना भी था. मेरी बात समझ में आ रही है क्या? अच्छानक से पैसे लुटाने की सिती में नहीं हूँ मैं. हजार या दस हजार होगा, तो ठीक था. दस लाग चाहिए ना? ऐसा मत बोलिये, काउंडर जी. पूरा मत दीजिये. फिलहाल कम से कम थोड़ा ही दे दो. इस बार भी आप मुझे एक मौका दे दीजिये. काउंडर जी? सिर्फ इस बार. अगली बार जैसे ही पैसे आते हैं, मैं आपको पहले ही लोटा दूँगा. बोलिये, मुझे अप कब आना होगा? आने वाले पॉंगल पे खतम कर दूँगा. पॉंगल के लिए तो अभी? सिर्फ दो महिना ही बाकी है. मुझ पर भरोसा की जी मास्टर. काउंडर की बात पे आपने भरोसा कर लिया गया? आपका पैसा इस जन्म में नहीं मिलने वाला. अपने केरला से कुछ छट्टा कट्टा गुंडो को लेकर आओ, जो जा निकाल दे ऐसे मल्याली. अजाराय दवसा हुदा सरत अजर भिहारी. आप पैरलैंड, एगु पढ दिराना आपादा दा जां आप आप ए्रलाच, पैरलांड, इसे फ्रेश एंद फियार लेंड, आप शीतारंड, शीतारंड, जितारं, जितारं. दादा जी जो परमेश्वर की कथा सुनाते हैं, उसमें से कुछ कथा मैं भी जानता हूँ अच्छा, तो तुम्हारा कान अभी भी वहां की बातों में ध्यान दे रहा है, है ना? तो कैसे यहां ध्यान रहेगा? जो मैंने कविता सिखाई, उसे पूरा याद नहीं किये अगर नहीं किये, तो कान के नीचे खीच के दूँगी, ठीक से पढ़ाये में ध्यान दो क्या बात है मालीटी? गनेश, तुम्हारा भाई इतना स्ट्यूपिड कैसे हो सकता है? हाँ, क्या हुआ? कुछ बुढ़े लोग कुछ देर से यहां बैट कर कुछ तो कथा सुना कर शोर मचा रहे हैं वो सब मेरे पिता जी के दोस्त हैं, पिता जी की जाने के बाद वो काम बड़े भाई ने संभाल लिया इस बुढ़े लोगों को शोर मचाने के वज़े से बच्चे लोग ठीक से पढ़ाई भी नहीं कर पा रहे हैं रमेश जरा सतीश को फोन करके देखोगे क्या? हाँ, फोन करता हूँ अगर फोन लगा तो विमला को कहना समझाने के लिए हाँ, मैं त्रिशूर तक जा रहा हूँ, बात क्या है? किसको बोलकर मैं उनको समझाऊंगा? मादव भाई से बोलने से वो मल्य अलम में चार पंक्तियों को सुना कर इंसानियत का पाद सिखाएंगे मुझे, यही होने वाला है तुम मालीनी को फोन करो और मा को बोलने को कहो नहीं तो उसके लिए मैं क्या करूँगा अब? हाँ, नहीं, विमला से बात कर लूँगा, ठीक है? तुमें ही बुलाने के लिए मैं सोच रही थी, यह लो, तुम ले जाकर उन बुजर्गों को पिलाओ इसके लिए वेलू चेनी नहीं है क्या? वो सुबर-सुबर गाई के लिए चारा लेने चला गया है मैं अगर लेकर जाओंगी तो माधवन भाई बुरा मान जाएंगे इसमें पसंद का क्या है? वो पुरानी रीती रिवास को इज़द देने वाले आदमी है, इसलिए मैंने कहा पिता जी के हर आदत और हर सोभाव को अच्छे से जानता है, वो बहुत नेक इंसान है इसने कोई मजा किया क्या? हमेशा यहाँ पर ऐसा वैदिक श्लोक होगा, ऐसा पूछ रही है मालनी तुम्हें पसंद है ना? मैंने तो बस पूछा मैं समझ गया इंग्लिश मीडियम में पढ़ी लिखी हो, फिर भी मल्याली की वेदिक श्लोकों को सुनकर खुशी न हो ऐसा हो ही ने सकता, है न? लड़की इसके जैसी होनी चाहिए भले ही कितनी इंग्लिश पढ़ लो, लेकिन मल्याली का आनन्द मल्यालम में बात करने से ही आता है पर यहां तो खुद के बच्चों को ही मल्यालम नहीं आता है कुछ ऐसे माता पिता है जो इस बात को फाक्र से कहते है जो मल्यालम परता है वो देश के किसी भी कोने में क्यों न हो बात करते ही वो सब कुछ समझ जाते हैं लेकिन दूसरी भाषा के लोग अगर मल्यालम बोलना चाहे तो उनके लिए बहुत मुश्किल है यही तो हमारी भाषा का गुन है नहीं वैसे विमला सतीश भाई को फोन करके बोली थी यहां इस वेदिक श्लोग की वज़े से सभाकारी शुरू हो चुका है फोन करके ऐसा बोल दिया है क्या दुकान छोड़ कर वो तुरंट भागती हुए आ जाएंगे अक्षरा वेदिक श्लोगन पहले से ही सुनने में सबको बहुत दिल्चस्पी है यहां आकर कुछ वेदिक श्लोगन बोलेगा भी रमेश मेरा चोटा भाई है लेकिन श्लोग बोलने में बहुत कमजोर है तो बेटी अगर तुमें ये पसंद आया है तो हम उन्हों को शाम को इधर बुला लेंगे श्लोग पढ़ने के लिए अभी माधाओ की बारी है अभी कौन सा श्लोग है ये लेजे पकड़िये धोती पहन कर सुबा सुबा भगवान को याद करके कोईता लेकर फसल काटने के लिए खेती में उतर कर फसलो को काटना बहुती ज़्यादा अच्छा लगता है धन्यवाद बढ़िया श्लोग है ये लंबोदरी का गाय श्लोग है कितना बढ़िया और अच्छा श्लोग है ऐसे लगता है जैसे देवी माखूद हमारे सामने आके खड़ी हो एकदम कमाल की है वो वो संप्रदाय का स्लोग होगा जो नारेन जो बोलते थे माधुन भाई माधुन भाई क्या हो चिला पुरे हो अपने जो केके गुरुजी है उनको सब मिलकर रोक रहे है वो बिलकुल भी हिल नहीं सकते सब लोग बीच में रोक कर खड़े है अपने वो चौराई के घर के सामने ये क्या बूल रहा है चौराई जंक्षन के घर के सामने सब लोग एक साथ मर गए है क्या अरे वो मरे नहीं है चंद्रपुली के घर में अपने केके गुरुको सबी लोगों ने रोप के रखा है लोगों की भीडभार में गुरुजी उनको ठीक से सभाल नहीं पा रहे हैं यही बात है इसको भी अभी तक ये बात नहीं पता बात क्या है मुझे नहीं पता 10-15 साल हो गए, इसको इधर आकर, अभी भी ना बुलना नहीं सिखा ये लड़का, क्या होगा इसका? तुम कहा रहे हो, मैं भी आता हूँ, तुम मताओ गाय को जाकर पहले पनी पिलाओ, हम आते हैं माधवन, सब लोग साइकल से नहीं जा सकते, उसके लिए ट्रेक्टर है हमारे पास, सही है, मेरे शरीर में जब तक जान है, इस घर में पैन नहीं रखने दूगा इसे, ये लो, बुढबय में मेरे पिता जी की शादी करवाने वाला ये कौन होता है, शादी करवा रहे हैं, तुम्हारे पिता जी चंदू-पुलेंची, और क्या है, फिर भी किसी को बोले बिना शादी करके इस टूरिस को गाडी में बिठा लिया है, हम कभी मानेंगे नही से, ये सच है और इस बुड़ापे में कई सालों से ऐसे ही भटक रहे हूँ वैसे इनकी सहायता की मुझे जरूरत नहीं है वासू तुम्हारे पिता जी को ही है अच्छा पिल्ला भाई कहा है पिल्ला और और नई दुलहन कार के अंदर है अपने बच्चों के डर की वज़ा से बाहर नहीं उतर रहा है बाहर उतरेगा तो भी ये लोग उसे अंदर नहीं जाने जेते हैं जो चक्रवियू में फस गया है उस अभिमन्यू जैसा हाल हो गया है मेरा बिल्कुल अभी तो भले ही मैं कलरी कराते का गुरू हूँ लेकिन अभी मुझसे कुछ और करने को नहीं हो रहा है मेरी रक्षा करो पिल्ला भाई सब कुस ठीक है बाहर आजाईए सुनियो माधा भाई अगर ये दुला और दुलन बाहर निकले तो मैं भूल जाओंगा ये मेरी पिताजी है क्यों पिताजी आप हमारे साथ ऐसा कर रहे हो धोका तो तुमने दिया है ना सुमिती वो क्या है ना मेरी पती की अजाज़त की बेना मैं नहीं आ सकती जब तुम्हारी मा नानी दीदी मरी थी ना तब तुम तीनों भाई बहन बहुत ही जादा चोटे थे उस समय दूसरी शादी करने के बजाए ये आदमी खेत में कड़ी धूप में मेहनत करके अपना खोन पसीना बहाने के बाद तुम तीनों की बहुत अच्छे से परवरिश्की और शादी भी करवाई समझे उसके बाद तुम तीनों अपनी अपनी जिन्दगी में अपने अपने रास्ते चले गए और पलटके कभी इस घर की तरफ नहीं देखा मैं जो बोल रहा हूँ वो गलत है तो गाउवालों से क्यों नहीं पुछते तुम जो बोल रहा हो सोटा का सही है फिर भी इस उम्र में उनको ये सब करना शोभा देता है क्या तो फिर अभी क्यों आई हो हमको जो मिलने वाला हिस्सा है जब तक हमारा हिस्सा हमको बाट कर नहीं दे देते तब तक ये नहीं होने वाला इसका मतलत तुम्हें जादात की पड़ी है इस घर का बटवारा कर देंगे तो सब कुछ ठीक हो जगा है ना हाँ थोड़ी सांस फोल रही है वैसे घर और जमीन तुम्हें कोई दान में मिला हुआ हिस्सा नहीं है ये पिल्ला भाय की खुद के मेहनत से कमाय हुई जाइदाद है समझ में आए बात अगर इनकी मर्जी है तो देंगे अगर नहीं तो फिर नहीं देंगे जवरदाश्ति मत करो तुम फिर भी ये सब बिल्कुल ठीक नहीं है इनकी उम्रे के बारे में बोलने से कोई फादा नहीं होगा मेरी बात स्नों अन्दर जाओ और आर्ति टाली लेकर आओ चलो ज़ल्दी करो ठीक ठीक झाओ ज़्से करो यज़्स है ओठाटी करो जल्दी करो वर्त जबसे जल्दी करो गाया खड़ी रहे, चुप करके ना चलो हो गया अभी तो गाय को भी नहलाना बाकी है ऐसे चुप खड़े रहने से कोई फादा नहीं होगा अभी तुम्हें एक बच्चा और पैदा करना है मेरी बास समझ गई, हाँ लगता है मुझे डाक्टर को नहीं बुलाना होगा क्योंकि अभी तुम्हारी उम्र नहीं होई है होगी तो ही बुलाऊंगा, ये लो, पिलो माधवन भाई, निकल तो गया है लेकिन आज दूद बहुत कम है कम नहीं है, तुमने ही कम निकाला होगा क्या, भाई, अइसा क्यों बोल रहे हो बोलू नहीं, तु क्या करूँ, जब भी तुम दूद निकलते हो, कम क्यू निकलते हो उस गाय को मुझे देखना ही पसंद नहीं है मैं क्या करूँ तुमसे मैं कई बार बोल चुका हूं दूद निकालते समय भगवान भगवान नहीं, माधवन माधवन कहकर बुलाया करो ये क्या है भाया, पनली जाते वक्त मुर्गन मुर्गन बोल कर जाते हो न अरे हाँ, मैं मुर्गन मुर्गन बोल के जाता हूँ लेकिन ये सभी के सभी माधवन के शिष्षे हैं, अपने कृष्ण बगवान के, श्री कृष्ण उनके शिष्षे हैं क्या, है गुर्वाय अपपा, यह तो बहुत मच्चर है, बड़े पापा, बड़े पापा मुझे दूद चाहिए, आज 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 देखो गाय का चोटी माने मुझे नहलाया, कितना समझदार हो गया है मेरा बैटा, येलो, पीलो, पुरा पीना, अरे, बहुत शर्मा रहा है नहाने के लिए, तुम नहीं नहाय क्या, अरे, मेरा उपवास न, इसलिए नहीं नहाया, मौसम थोड़ा खराब है न, बहुत ठंड लग रही है मेरा नहाने के जी नहीं करता, ऐसे ही दूद कम नहीं हुआ है, कहा ता न, नहा कर दूद निकाला करो, बाप रे, मैं अच्छे से साबून लगा के, हाथ पेर धोने के बाद ही दूद निकालने क्या था, हाथ साफ करके दूद निकाला था न, जाकर दूद मा को दोर नहा कर मत पियो बोलकर छोटी माने दूद को ले लिया, तो मैं क्या करूँ? ये अभी अभी निकाला गया कच्छा दूद है, अंदर बैक्टीरिया होगा, बाद में बिमार भी पढ़ जाएगा ना? उसके लिए हमारी बात की कोई कीमत है क्या? सब लोग माधवन भाई की बात को सुन रहे हैं ना? माधवन भाई बिना जाने कुछ भी करते हैं, इसका मतलब बाकी लोग भी वही करें? माधवन इस तरह की किसी भी नाजानकारी के काम नहीं करता, ताजा दूद को तुरंट पीने से कोई बिमारी होने वाली नहीं है, बचपन से सतीश और रमेश इस तरह के दूद को पी कर ही बढ़े हुए हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला हाँ, हाँ, मा, आप ऐसा क्यों बोल रही हो, तो फिर तुमने अपने मा का दूद गरम करके ही पीया है क्या, हाँ, बताओ मुझे जो बोलना था मैने बोल दिया, आगे तुमारी बच्च चो करना है वो करो माजी दूद, रसोई में जाकर रखो इसे, इनको मैं कैसे समझाओ, वैसे माधवन, हमारे ग्राम पंचायत के सुधार और तरक्की के लिए 30 करोड रुपे सबसीड़ी दिया है, ऐसा अख़वार में लिखा है, उस भाई लोगों से जरा पूश कर देखना चाहिए ना माध यह हुई ना बात, किस से राजिंदर से, वो तो कहेगा कि अपने पाप को मिटाने के लिए काशे में डुपकी मार कर आओ, यह लोचाय, तरक्की तरक्की बोलके पूरे गाउं को उल्लू बना कर घुम रहे हैं लोग, अगले पंचाध इलेक्शन में तुम खड़े हो मेरे पिता जी हमेशा बोलते हैं कि लोगों की मदद किया करो, लोग ऐसा बोले कि वो देखो उसका बाप जा रहा है, मैं पिता जी के पुन्यों और कर्मों से पैदा हुआ हूँ, ऐसा लोग कहते हैं, यह बाप के लिए बेटे का बहुत बड़ा फर्ज है, यह बहुत बड पहले बात कर लो फिर बाई चलाओ ना, इसके लिए अच्छा होगा कि कहीं से आगे जाकर पुलिस वाला ना पकड़ ले, आज केल किसी को इतनी परवाह नहीं है, हाँ, वैसे घर में आकर तुमसे मिलने की सोच रहा था, मैं, क्या सोच रहा थे, कैसी हो बडिया, मैं इसकी शादी कराने के बारे में सोच रहा था, कौन जुबेदा, हाँ भी एक ही लड़की की शादी बाकी है, उसकी उमर कितनी है, ये लड़कियों का मामला है ना, बहुत ही जल्द वो लोग बड़ी हो जाती है, हाँ, अरे देखो तो कौन आ रहा है, हाँ, माजी कहा जा रही है, राशन की दुकान में बेटा है, घर में कोई बच्चे नहीं है, क्या, वो लोग सब, घर की छट पे लगाने के लिए मैंने चारा बेज़ा था लगा दिया, ना, मैंने लगा दिया, ठीक है, आराम से जाईएगा, हाँ, चलिए, मास्टर जी क्या कह रहे थे आप, भगवान की किरपा से, अभी जो रिष्टा मिला है, अगर वो पक्का हो जाएगा, तो मेरी थोड़ी जिमेदारी पूरी हो जाएगा, अब क्या करने का सोचा है, दोनों बड़ी लड़कियों की शादी करवाया था, तब थोड़ा आराम मिला था मुझे, थोड़ा पेंशन मिल रहा ह लेकिन छोटी वाली की शादी करने के लिए पैसे कम पड़ है, सुबा सुबा कहां जा रहे हैं सौमी जी, मैं घर आया था, जक्षन के पूल तक जाना है, लड़की की डिलिवरी हो गई है, किसकी भारगवी की, आज सुबा ही हुआ, लड़का हुई या लड़की, लड़क तो बना ही रहेगा, देविमा हमेशे मेरे साथ हैं, आप जा कर आईए, तो जुबैदा का निकाह कब करवा रहे हैं? अभी ज्यादा दिन नहीं बचे है, उसकी शादी करवाने का समय भी आ गया है, वो लोग क्या मांग रहे हैं आप से? उन लोगों की सोने की मांग कुछ ज्यादा ही है, बेटे के हाथ में और गले में साड़े चार तोला है, एक पांचे तोला सोना खरिदने का पैसा जुटा कर रखा हूँ, और भी काम के लिए थोड़े पैसों की जरुरत पड़ेगी ना? इस समय तकलीफ दे रहा हूँ ऐसा मत सोचना, इस बार आपको मेरी करनी ही होगे, सतीश से जरा आप बोलेंगे तो, बोलता हूँ, जुबैदा भागिशाली है, समझे उसका निकाह पक्का हो गया, सतीश का लेकर ही ही आ रहा है, क्या बात है भाई, हमारे अली भाई मास्टर की बेटी का निकाह है, अच्या, ऐसा है, उसकी शादी के लिए मा किसी पेपर पर साइन करके देना है तो अभी कर देता हूँ, आपकी बारे में गाउं में हर कोई अच्छे से जानता है, साइन करने की कोई ज़रूत नहीं, मेरे पिता जी के आत्मा कभी बरदाश्ट नहीं करेगी यह गारंटी के लिए है, गारंटी में कोई कमी नहीं है, आपको जो भी लेना है सीधा इसके जोलिली शॉप पर चले जाईएगा, क्या बोलते हो सतीश? हाँ, अब तुम जाओ मैं कैसे, मैं कैसे आपका शुक्रिया अदा करूँ यह क्या, मास्टर जी, हम सब इंसान ही तो है, हम सब को पढ़ा लिखा कर इस काबिल बनाने वाले क्योल आप ही है, मास्टर जी, अगर आदमी को पहचान कर उसकी मदद नहीं की, तो मेरी इतनी जादाद होने का क्या फाइदा? सांस छोड़ने के लिए सांस ले सकते हैं, इ तेरा भाई ही है क्या? मेहनत करके जुल्री शॉप को चलाने वाले की तकलीफ, जो चलाते हैं, वह ही जानते हैं, मतलब मुझे, उधार देने वाले सोने के बदले में, स्टेम पेपर बर साइन करके देता हूं, मास्टर ने खुद बोला था, लेकिन दयालू मादों ने जि इसको जो दिया है वो वापस लोटाया है क्या? वो गरीब लोगों को टॉलेट बना कर देने के लिए मेरे दुकान से सैंटरी के टॉलमें पन्चात नहीं है क्या? वह करके देंगे ना? वह कैसे? गाउन वाले अपनी बिराधरी के हैं ना? और कुछ भी पूछने गया तो मेरे खाते में लिख लू ऐसा बोल रहे है सबका इसाब किताब लिखके रखा है मैंने हमें जितना चाहिए उतनी जायदाद भगवान ने दे रखी है जो तकलीफ में है उनकी मदद करना कोई गलत नहीं है उसका फल ईश्वर जरूर देगा हाँ देगा जायदाद खत्म हो जाएगी तब पता चलेगा कावर उठाना पाद में सर्मुनवा कर रमेश क्यों बेकार में इस तरह जुबान लड़ा रहे हो कितना कुछ भी बोलो फिर भी माधवन भाई को एक दी शब्द मां बोले है इसकी पिताजी भी ऐसे ही थे कोई भी इंसान कभी भी अपनी तकलीफ लेकर आये तो उसको कभी भी मना नहीं करते थे पिताजी का ज़सो भाव और गुण है वो सब इसमें है हम जब भी कुछ बोलना शुरू करते हैं तो आप बस एक बात को दोराती रहते हैं तुम ज़रा चुप रहो हाँ ठीक है आज के बाद मैं कुछ नहीं बोलूगी इसकी बाद में भी सच्चाई है मा आप ही इन सब के पीछे हो मेरी जबान पर आ ही गया था लेकिन मास्टर जी को सामने देखकर मैं चुप हो गया अगर आसमान में थुक हो गया तो मूँ पही आके गिरेगा मा उसको समझाओ नहीं तो लेट हो जाएगा मैं नहीं बोल रही हूँ क्या शादी के बारे में लेकिन जब भी मैं बात करती हूँ तो गाउवालों के सामने दूले का कपड़ा पहन के मैं खड़ा था, ऐसा बोलता है अब मैं क्या करूँ बता तुम बताओ मैं क्या बोलूंगे इसको एक बार ऐसा हो गया है तो हर लड़की शादी के मंड़ से अपने आशिक के साथ नहीं भाग जाई इस तरह गाउवालों के सपोर्ट में दान धर्म करके घूमता रहेगा फिर आखरी वक्त में ब्रह्मचारी की जिन्दगी जीते समय बिमार पढ़ने पर उनने जो बोला वो काफी है कौन किसको पानी देगा ये समय बताएगा ऐसा अपने तरफ से कोई श्राप मत दो वो सब जैसा भगवान ने सोचा है वैसा ही होगा बाप रे माँ सोई नहीं है उठ जाएंगी रुक जो रुक जो रुको क्यों मा अप इतने ठंड में जागती क्यों रहती है हाँ चान पूझ कर ही जाग रही हूँ मेरी राद देख रही है क्या लेट होने पर मेरा इंतिसार मत क्या करी कितनी बार कहा है आदी रात को आए हो आज किसकी मदद के लिए गए थे तुम क्या बोलू मा अरे चंद्रा भाई के बच्चे के सीनी में बहुत दर्ध हो रहा था आधी रात में जब इस बात का पता चला तो मैं तुरंत वहां गया और बिचारे को देखा तो वो बेहोश पड़ा था उसे देखकर बहुत दुख हुआ मुझे पिता जी की याद आ गई मुझे आज भी याद है मा सुबा जंग्षन के पुल पर जाने के लिए जुबे ने मदद के लिए पूछा था तो मेरे पास जो भी जो भी था देखकर मदद की थी मैंने माधो ऐसी आवाज सुनकर दौड कर जाकर देखा तो वो ब्योजी के हालत में पड़ा हुआ था इस वक्त में भी पिता जी साथ में नहीं है ऐसा सुनकर दुख हुआ मेरी अवाज सुनकर ही आप जा गई थी और बिल्कुल वैसे ही उस बच्चे का बाप भी सो रहा था और बिना कुछ सोचे समझे पूरे ठंडे दिमाग से अपने इन ही आतों से उसे हॉस्पिटल ले किया अभी कोई परेशानी नहीं है इंजेक्शन लगवा कर हॉस्पिटल में भरती करवा दिया है अभी खत्रे से बाहर है ऐसा डॉक्टर ने कहा माधवन माई ने दवा वगरा सब खरीद दिया है और कल फिर उससे मिलने जाएंगे मा मुझे ऐसे क्यों देख रही है तुमने कुछ खाया क्या नहीं मा बहुत भूख लगी है तो फुट चलो मेरा चपल कुटा लगकर चला जाएगा इसलिए बच्चों के साथ मिलकर कोई ऐसा खेल खेलता है क्या इस उम्र में एक दूसरे को मारो पीटो इस तरह का खेल खेलेंगे तो बड़े होकर इस तेश का हाल क्या होगा इस तरह खाना बनाकर बाहर ले जाकर देने की क्या जरूरत है जो भी महमान है उन्हें अंदर बुला कर खाने की जगह पर बिठा कर खाना खिलाओन अरे ये खाना खाने के लिए नहीं है दादी मा पिता जी और बड़े पापा सब लोग मिलके महमानों के साथ ब्रांडी पी रहे है अच्छा तो उसने ऐसा बोला क्या गलत है बच्चों को सामने बिठा कर सब लोग इस तरह घटिया काम करेंगे तो क्या वो चुप बैठेंगे मा ज़रा आप चुप रहेंगे क्या? अगर वो लोग सुन लेंगे तो क्या सोचेंगे? क्या हो जाएगा? वो अपने भाई के दोस्त है ना? हमें इजज़त करना नहीं आता, वो ऐसा सोचेंगे ना? तुम ब्रांडी पीती हो क्या? नहीं क्यों नहीं पी रही हो, जमाना बदल रहा है तो जमाने के साथ तुमको भी बदल जाना चाहिए न, वहाँ जाकर एक पैक ब्रांडी पीओ और सिग्रेट भी पीओ, नंद कुमार की बीवी को अगर इज़त नहीं मिली तो तकलीफ हो जाएगी सच बोलो तो हमारे लिए हराम का काम है, फिर भी मुफ्त में आसिल होने वाली ये विदेशी दारू जो मिली है, उसको पीए बिना ना रहने से हमारी जिंदिगे में सुधार नहीं आएगा, जबरदस्ती पीना पड़ रहा है और मैं पीच में इस तरह की डील के काम के लिए कितना कुछ मीटिंग किया है पता है, लेकिन जब देश चल रहा है, साथ में मिलकर हम नहीं चलेंगे सुनो, तुम लोग नंदू का दोस्त होने के नाते में एक सच बताता हूँ अभी जो रोड बनने वाला है, उसे नंदू के खेट के तरफ मोड कर लेकर आने जैसा, गवर्मेंट, ऑफिस में और ग्राम पंचाद और जिला पंचाद में क्या-क्या खेल नहीं रचाया इस राजंदरन ने तो वो गाउं की भलाए या सेवा के लिए उतरता है क्या, वो लोग जो मांग रहे हैं, उन सारी जरूरतों को देकर, पूरा कर देंगे ऐसा ओफर देने के वज़ा से ही, अभी इस तरह का रोड यहाँ पर बनने जा रहा है मेरा भाई राजी होगा कि नहीं मुझे शक है वो पुराने जमाने का आदमी है, उसकी उम्र से बड़े लोग ही उसके दोस्त हैं, ये बार होटल खोलने के विशे में, पार्टीशन हमारे बीच में नहीं हुआ ये हुई ना बात, जरूरत पढ़ने पर क्लू देने के लिए औरत की अकल बहुत जरूरी है तुम दोनों तो बस हमारे साथ ख़़े रहा हो, वही बहुत है, बाके सब तो मैं समाल लूँगा क्या बोलते हो राजंदरन भाई? हाँ, वैचे तुम्हारे उपर माधुन को पूरा भरोसा है, तुम्हारी बात को जरूर मानेगा लगता है वो आ गया है बड़ी पापा अरे अरे छोटे मालिक हाँ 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 आजा, तुम लोग कब आए हाँ? बड़े पिता जी, मामा, मम्मी सब लोग आए हुए है देखो, बड़ी मा सब लोग एक साथ ही आ गए, कोई खास बात है क्या? आप से मिलने के लिए खास वज़ा की क्या जरूर? यह भी सही है, तुम्हारे छोटे बच्चे कहा है? कोचिंग चल रहा है न, इसलिए दोनों को लेकर नहीं आए मैत और फिजिक्स दोनों में कमजोर है मैत और फिजिक्स में कमजोर होने का सवाल ही नहीं उठता क्योंकि तुम्हारे बच्चे है न फिजिक्स है मामा जी, उसमें भी कमजोर है वो ऐसा मजाक मत करो फिजिक्स में वो लोग कमजोरी हैं लेकिन सुधार तो मिलना चाहिए न भाई हम आपका ही इंतिजार कर रहे थे जाले साब अंदर मेरे दो दोस्त आएं उनको आपसे मिलवाना है तुम्हें आये काफी दिर हो गई नहीं अंदर चलो कॉंट्रेक्टर हैं अमिद सर फाइनेंशिंग, शेर मार्केटिंग, एक्सपोर्टिंग एक बहुत बड़ा शॉट है ऐसा कुछ नहीं है मैं तो बस जीने के लिए चोटा सा दंदा करता हूँ ये बुलने के लिए ये ऐसा बोलते हैं बॉम्बे से लेकर दुबाई तक ये हमेशा ओडते ही रहते हैं ऐसे आदमी है और वैसे ये हलो, I'm Tobias इंजीनियर Tobias ये कौन है? वी आईपी लोग ऐसे ही हाथ मे लाते हैं क्या? वी आईपी लोगों को इस जद्दना मैंने जानता इसलिए पूछा सोरी, I forgot it वोश किधर है? वो उधर है अच्छा अरे रुको, मैं भी आता हूँ उन लोग मुझसे इस हाल में मिलेंगे तो उनको याद रहेगा क्या? नहीं, वो लोग थोड़े नशे में हैं ऐसा ऐसा तो होता ही रहता है घर में औरतों के बीच कोई इस तरह की हरकत करता है बड़े-बड़े लोगों का बिजनेस के कामों में इस तरह ड्रिंक करना एक रिवास बन गया है माधवन भाई, आप कभी ऐसी पार्टी में गए नहीं हो इसलिए आपको अजीब लग रहा है कैसा खेल, मुझे कुछ समझ नहीं आया मैं समझाता हूँ हमारी खेती के तरफ एक बाई-पास रोड का सेंशन हुआ है पाला कार जाने के लिए इस शॉटकट है जिलापन चायत के बहुत संघर्ष पदरशन करके ही मैं अपने वडाकन गाउं के इस तरफ रोड बनाने के लिए संच्शन करवा लिया है और थोड़ा बहुत रिश्वत देने की बात भी आई है स्वेमिंग पूल, मसाज सेंटर, हेल्थ कलब के साथ-साथ फाल स्टर फैसिल्टी होने वाले होटल हम लोग बनाने का प्लान कर रहे है एक हेरिटेज होटल फॉर्णर देखेंगे तो उनके दिल को चू लेने वाला आईने जैसा होटल ऐसा बहुत मसेदार सेटप है कोटेयम और अलापुरा में जो भी डिजाइन्स को मैंने किया है, ज्यादा तर फॉर्णर्स का दिल जीच में रहा है अमारी खेती में अमारे खेत में? पूरे खेत में नहीं, खेत के बीच में बनाना ही ठीक रहेगा आस-पास में खेती दिखाएंगे तो अच्छा वी भी मिलेगा, थोड़ा शेर भी मिलेगा ऐसा एक खेत है, इस बात को जानकर ही हमने होटल बनाने का प्लैन किया मिस्टर माधवन आप आख बंद करके उस जगा को लिख कर दीजिए हम काफी पैसा कमाएंगे जब देश आगे बढ़ रहा है तो हमें भी बढ़ना चाहिए ना बढ़ने की बात तो ठीक है, लेकिन खेत के बीचो बीच में ऐसा नहीं करना चाहिए अरे थोड़ा सोच कर देखें, मिस्टर माधवन इस काम को करने के लिए हमें ही एक कदम आगे रखना होगा इस तरह की चीज़ों में मेरे भाईयों को मत खसीटो, गाउं में सुधार होना तो खेती करना बहुत ज़रूरी है आपकी ज़रूरत के लिए बहुत सारी खाली जमीने पड़ी है, इसके लिए गरीब के पेटों पर लात क्यों मारे हो अंग्रेजों को सहाब बोलकर उनके सामने सर जुकाने की कोई ज़रूरत नहीं समझ गए आपका और आपके भाईयों का बला हो जाई ये सोचकर समझा रहा हूँ इस तरह केती की जमीन के फिक्र में इतने बड़े मौके को ठुकरा रहे हो अंध विश्वास की भियाद होती है मेरी बात ध्यान से सुनिये भले ही मुझे कम जानकारी है पर मैं अंधा नहीं हूँ दो वक्का खाना खाकर काम करकर जो अपने घर में शांती से रह रहा है उनके पेट पर लात मार कर हमारे गाउं के भलाई के बारे में जो तुम लोग मिलकर दिखावा कर रहे हो ना वो बिल्कुल गलत है अरे साले साब थोड़ा इज़द दे कर बात करो इज़द से बात इज़दार लोगों के साथ की जाती है रहने दो मेरे मुझे इससे पहले कुछ और निकले इन लोगों को ले कर जाओ यहां से साले साब उस गार को हटाने के बारे में नहीं बोलना चाहिए था नहीं वो क्या है ना मैं फिर भी तुम्हें इतना गुस्से में नहीं बात करनी चाहिए तो क्या करना चाहिए था उन लोग वहाँ पर घर उजाड कर वहाँ पर होटल बनाना चाहते हैं, ऐसा हो सकता है क्या? उपर से बोल रहा, गरीबु को हटा कर वहाँ पर रोड बनाएगा, और तो और वहाँ की जमीन निकालने की बात कर रहे हैं, इस तरह का पैसा कमा कर आखिर बोलो जाएंगे कहां, हाँ? इस पैसो का क्या करेंगे? जमीन को बेचना कितना बड़ा पाप है माँ, अब सरकार भी खुद के चावल को विदेशों में इंपोर्ट एक्स्पोर्ट कर रहे हैं, समझ गई की नहीं? अरे माँ, यहाँ चावल खाने को नहीं मिल रहा है, बाहर चा मंगाने की नोबत में हैं? यहाँ की भिंडी और करेला खाने के लिए बहुत कुछ मिल रहा है, और तुम्हारे स्टेट से लेकर आने की जरूरत क्या थी, बेवकूफ? हमारी बात को छोड़ो बड़ी मालकिन, मैं तो बस ऐसे ही बोला था नंदू और राजिनरन ने जो बोला है उसे जाने दो, उन्हें जितना पैसा मिले उनका मन नहीं भरेगा पर हमारे रमेश और सतीश को क्या होगया मुझे समझ नहीं आ रहा वो लोग भी ऐसा ही कुछ बिजनेस करने के लिए सोच रही होंगे नहीं, जो बिजनेस चल रहा है उसे चलने दो काफी है जादा लाला से क्योल मुसीबत ही बढ़ती है बाद में हमारे पास कुछ नहीं बचेगा तुम जरा जाकर उनको अच्छे से समझाओ कहा है वो लोग? खाना खाकर सो गय क्या? कोई भी अभी तक आया नहीं वो तुम्हारे जीजा जी के लोग है न अपनी बीवी के साथ निकले थे वो लोग वहीं से निकल गए तुम इंतिजार मत करना होटल से ही खाना खाकर आएंगे ऐसा बोल कर गए थे होटल का खाना अचकल का फैशन बन गया है मा बगवान ही बचाए चलो दाहिने पेर को आगे करके जुक कर हाथ गुमाओ ऐसे अब बाएं पेर को आगे करके अब सर गुमाओ रुको रुको गंभीरता से हिम्मत से फाइट करो धर्ती से धूल उड़नी चाहिए देखकर जोश आना चाहिए मैंने जो सिखाया है वो ठीक से कर रहे हो क्या तुम लोग क्या अच्छे से सीखा नहीं नहीं गुरू जी हमने दिखाया ना हाँ तुमने बहुत कला दिखाई हैं काफी हुआ सब नाम के लिए कर रहे हो बस हाँ करो करो हाँ आप क्या बोल रहे थे गुरू जी अब पीछे नहीं होते अरे पीछे हटने से मार लगेगा ना आपके बात नहीं करने गुरू जी वो बड़े दमाज जी हाँ अच्छा वो जमीन हटाने का मामला है अभी तुम लोगों ने जो बोला है वो मेरे बोलने से माधवन मेरी बात सुनेगा क्या सुनेगा वो आपका ही दिखाया वो शिश्य है ना तो आपकी सुनेगा हाँ ये तो सही बात है इन बच्चों के जैसा नहीं है मेरे शिष्ट में गुरु भगती रखने वाला माधवन लेकिन ये तो उसका परिवारिक मामला है ना सतीश और रमेश को भी बुला कर एक बार बात करना ठीक रहेगा ना उन लोगों ने ही कहा था इसलिए हम लोग आए हैं इस गाउं में कोई है तो आप ही हैं जो उससे समझा सके वो है के के गुरु जी ऐसा उनका कहना है बले ही मैं गाउं के पंचायत का मेंबर हो सकता हूँ पर गाउं के सुधार में मेरा ही दामाद रुखावत बनकर ख़ड़ा हो जाएगा तो कैसे चलेगा अगर ये मामला अच्छे से जम गया तो गुरु जी आपका भी ये शेर पका हाँ, ऐसा है क्या हमने बोल दिया ना तो फिर कितना मिलेगा उसमें से मिलने वाले हिस्से में एक परसंट हम आपको देंगे क्या बोलते हैं तो फिर ये अच्छी कमई होने वाला बिजनेस है, सही का न हमारे अलावा और कौन है यहां और एक आदमी है, उसमें कोई तकलीफ है क्या कौन है माधवन गुरु जी जो कुष्टी सिखाने वाला गुरु जी में खुद बोल रहा हूँ आप लोग क्या समझ रहे हो, माधवन को समझाकर नाजायस फायदा उठाकर उसको इस तरह के काम में घसीट कर छोड़ने के लिए हाँ, आप लोग मुझे खरीदने के लिए सोच रहे हो तुमको पता था इस बुढ़े से काम नहीं होगा बुढ़ा होगा तेरा बाप, ये काम नहीं बनने वाला है जा यहां से, ये भी एक नमबर का बेवकूफ है पंगा मतलोग गुरुजी को गुस्सा जाएगा, चलो चलते तुम लोग भाइस को चारा खिराने के लायक हो, बड़े आदमी जैसे दिखावे कर रहे हैं उस आदमी को लेकर हम उसे समझाने के लिए गए तो वो और भी काम को बिगार देगा ऐसा मुझे लग रहा है उसके शादी भी नहीं है, फिर भी वो इस तरह जमिन को पकड़ कर रो रहा है उसके लिए माधोन के ओपर गुना ठहरा कर कोई फाइदा नहीं आज जो मिल रहा है उसका फाइदा नहीं उठा रहे है, ये कमजोरी है कमजोरी की बात नहीं है, वो हमारा बड़ा भाई है, हम उस पर हाथ नहीं उठा सकते पार्टीशन हिस्सा बटवारा करने के लिए हम एक रास्ता निकलते हैं क्या बोलते हो सर? येस, बसे कुछ भी हो तुम लोगों को हमारे साथ खड़ा रहना होगा, गारंटी देना होगा अब हम लोग हैं साथ में सही है, अगर काम बन रहा है बोला, तो हम लोग आप लोगों के साथ हैं तो फिर एक पैग और, चीर्स मेरे साले लोग भी न, फावड़ा पता कैसे चलाते हैं, ऐसे चला के ऐसे खीशते हैं पर उन्हें क्या बोलू मैं किसानों की जिन्दगी में सुधार होगा ऐसा उनका कहना है, उनका ओफर सुविकार कर लेना चाहिए हाँ, रिष्टेदारों की ना समझ से रिष्टों में दरार पर जाती है, ऐसा एक किसी महान इंसान ने कहा है तुमारी बातें समझ में नहीं आ रही, जिसके पास बुद्धी होती हैं, वो ब्यवकूफ से दोस्ती नहीं करते उन लोगों ने छेड़ने के लिए जरूर तुम्हारे पास भीजा होगा एक तो मेरे समझ में आने जैसा, या फिर मेरे कलरी स्कूल के बाहर मेरी तरफ करने वाले केवल चार पाच शिष ही हैं मेरे पास मा की तब्या ठीक नहीं है, बच्चे का क्या कसूर मादवन भाई, मादवन भाई, मादवन भाई, मादवन भाई माईल चिलाते हुए आ रहा है, लगता है तुम्हारा कोई काम बेगड़ने वाला है भाई हमारी उस जमीन में कोई जंजीर लगाकर माप ले रहा है खेत में कोई सीने पर बैठ कर मार रहा है क्या? शीने मेन अहें Dhanzeer अच्छा अमारी जमीन पर भला कौन माप ले रहा है पता नहीं भाई जल्दी आइये भाई चलिये जल्दी चलिये जल्दी करें जल्दी Hey, hey कौरू तुम लोग क्या करो यहां पर देखाई नहीं दे रहा, हम जमीन माप रहा है पर क्यूं? किसकी इजाज़त से? प्रमेश और सतीश के बूलने से ही हम आप ले रहे हैं. यहाँ जगडा शुरू मत करो, साइड में हो जाओ. मेरी जमीन पर खड़े हो, मुझे ही अठा रहे हो. तुम्हें कुछ जानना या पूछना है, तो वहाँ जाकर उनसे पूछलो. किसी से पूछने की मुझे कोई ज़रत नहीं है. दादा गिरी मत करो, अपना खंब और जंजी लेकर निकलो, यहाँ से समझ गए? निकलो, निकलो, जगा खाली करो तुम लोग. अदे बाप रहे. वहाँ! अजड़ा दो जुट तुट हुआए प्राइप उट प्रेज अजा रचे हुआए हूए ये घुट अज़ा वडियों सब्सक्राइप टुट हुआए आुट हुआए लग बाsz मीरे कार्ची मैले! एफ! एच! हुआ है! हाण! टार मार्ट करे घर लार फтак को आमे परा क। यह सब्सर्ट थीध एivenessड़े पर अलार रपले तुए में रह थे कर अे यह एिस दाम गर बीता गहाँ मॉञ अर कि बुभः कि दहल um क对 कि ठान अ रडिपर है कि अ...... लगः समति गुभः कुछ भी गोलो उन लोगों को मारना ठीक नहीं है जिस जमीन पर हमने खुन पसीना बहाया उस जमीन से बो लोग हमें अटाने के लिए बोल रहे थे अगर बोल दिया तो मारने के लिए निकल जाओगे उसीने पहले मादौन भाई को मारा था मारा यहां क्या काम है बार जाओ हमसे पूछ कर माप लेने ही आया है ऐसा बोला था न इन लोगों को मारना और हमको मारना एक ही बात है. इस घर में कब से हमारा तुम्हारा हो गया? मुझे पता है, ये सब किसका खेल है. बड़े लोगों का नाम लेकर सीना तान कर चलने वाले लोगों को, मैं अच्छे से जानता हूँ. वो गरीबों का खून चूसने वाले एक नंबर के भेड़िये हैं. हमें मिटाने के लिए ही वो एक साथ मिले हैं. इंसान को परक निकलिये भाई, आप हमें मत सिखाईए. अपना काम निकालने के लिए अगर कोई दो आसु की बुन्दे बहादे, तब भी मैंने सोचा था, कि अब आगे से इस चौकट पर पैर नहीं रखना है. लेकिन इसमें मेरा भी हक है, किसलिए ऐसे सबको एक साथ सर पर बिठा कर घूम रहे हो? बटवारा करके सबको हिस्सा दे देना चाहिए. दान धर्मी करना है तो अपने जमीन में से दे दो ना, हमारे अक्की जमीन क्यों देते हो? लमिश, नहीं, आगे तुम एक शब्द भी मत बोलना, वो लोग जो मांग रहे हैं इसमें गलत क्या है? बड़े बुद्धिमान जैसा हूँ, ऐसा सबको क्यों अपने सब पर लेकर घुम रहे हो? माप ये… हाँ, ये माँ ही बोल रही है, अभी मेरी बात को सुनकर हैरान मत हो, कुछ दिनों से ही ये बात तुमसे बोलने की मैं सोचकर दिल में दबा कर जी रही हूँ. जिनको जो जो देना हैं बटवारा करके दे दो, और तुम यहां से गहीं चले जाओ, मुझे तोड़ा तो चैन दे दो. मैं जा रहा हूँ पिता जी, जब हमारे अपने भाई बेन ही इस जाधात के लिमूफे रहे हैं तो ऐसी जाधात का मैं, मैं क्या करूँगा पिता जी, ये सब उन्हें लेने दो. अखिर हम सबका खोन का ही विष्टा है, इसलिए मैं जा रहा हूँ. मैं यहां हूँ तो मा के मन को शांती नहीं मिल रही. उन्होंने बोला है तो मुझे जाना होगा. भाई, आप कहां जा रहे हो? मैं पलनी जा रहा हूँ. मुर्गन भगवान का अच्छे से ख्या लगना, उनकी दिल से प्रार्थना करना. नहीं, आपके चेहरे को देखने से आप बहुत दुखी होकर जा रहे हो, ऐसा लग रहा है. मुझे तो किसी संकट का साया नजर आ रहा है. मुझे कोई दुख नहीं है. बस कुछ दिनों के लिए मैं कहीं दूर रहना चाता हूँ. इतनी सी बात है. मैं जानता हूँ यहां की परशानी. मैं भी भाई आपके साथ ही आऊँगा. तुम यहीं पर रहो. उन्हें अकीला छोड़कर मेरे साथ मत हो. तुम्हें पता है ना, पूरा काम मा नहीं कर सकती? नहीं, मैं भी आऊँगा. जिसका कोई नहीं ऐसे अनात को आपने सहारा दिया. मुझे कभी ये महसूस नहीं होने दिया कि मैं अनात हूँ. कभी नहीं. सबकी नजर में आप माधवन हो सकते हो. लेकिन मेरी नजर में आप मुर्गन भगवान हो. जहां आप रोगे, वहां मै मैं भी रहूँगा. मैं भी आपके साथ चलूँगा, भाई. मैं तुम्हें साथ लेकर जा सकता हूँ. पर मैं नहीं चाहता कि मेरे साथ वहां पर कोई भी आए. इसलिए तुम को यहीं पर रहना होगा. तुम जो. मा अगर पूछेगी, तो कह देना कि मैं पलने गया हूँ. हुआ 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 है दो पी आचाह बंसेता हुआ है। कर जो. जो रुको, बली रुको माधुवन अरे ये क्या सर आप पुरानी आदत अभी तक गई नहीं तुमारी मैं कैसे बोल सकता हूँ जब छोटा था तो पिता जी का हाथ पकड़ कर आया करता था कब आयो मैं बस अभी आया इस बार गाउं से कोई और नहीं आया क्या सर मुनदवाने के लिए नहीं, मैं अकेला ही आया हूँ आप भी अभी आया क्या हाँ, वैसे माधुवन कहां रुके हो यहां एक पुराना लॉज है, वेल मुर्गन अरे वाह, तो फिर चलो बैठो मैं कुछ समझा नहीं जिन्दिगी एक आयने की तरह है माधुवन उसे देखकर हमें जीना चाहिए हम हसेंगे तो वो भी हमें देखकर हसेगा सर, आप तो जानते ही हैं मैं कुछ दिनों से हसा ही नहीं क्योंकि परिस्सेती इसमें सब भागवान की ही इच्छा है देखो, ऐसे में सब को छोड़ कर जाने से किसी को कोई फरक नहीं पड़ेगा हमें ये नहीं चाहिए ऐसा सोचने से भी जो किसमत में होता है वो चाह कर भी हम उसे नहीं बदल सकते हैं ना चाहते हुए भी जो मिलने वाला है वो मिलेगा ही आम किसके लिए जी रहे हैं मेरे खुद की माने मुझे दूर जाने के लिए कह दिया फिर किसके लिए जी हूँ उन्हें छोड़ कर आने का मेरा दिल नहीं था अरे, ये क्या है मैरे दुख को देखकर हसी मजाग से तिरपुरल पंग्ती बोलकर हौसला देने वाला माधवन है तू ऐसे अपने दिल को छोटा करोगे तो ऐसा कुछ नहीं है डर को पीछे छोड़ कर आया हूँ इसलिए दुख थोड़ा कम हो गया है और आप से खुलकर बात करने के बाद दिल को शांती मिली चलो तुम जानते हो क्या तुम्हारे जैसा लड़का मुझे चाहिये था ऐसी इच्छा थी मेरी हाँ वैसे तुम्हारे पिता जी बहुत खुश किस्मत थे कल तुम्हे भी मेरे साथ में आना है काउंडर से मिलने के लिए कल पैसा मिलेगा इसकी गारंटी है क्या हाँ गारंटी है काउंडर ने आखरी मोहलत दिया है न बेटी की सगाई ते हो गई है इस बात को भी बोला हूँ मैं दो दिन पहले ही वो आदमी मंदिर में परिवार के साथ आ जाएगा प्रातना किया है मेरे लिए परातना किया नहीं ये सवाल करने जरूरी है क्या तुम्हारे लिए भी परातना किया है वो आदमी बगल में ही है आदमी जिबान का पका है लेकिन काउंडर की बात सुनकर मैंने मना कर दिया काम के बन जाने के बाद सूचित करो ऐसा लड़के की पिता जी ने कहा था लेकिन किसी तरह की जबरदस्ती नहीं करनी चाहिए ऐसा सोच रहा हूँ आज कल के बच्चे लोग ऐसे ही होते हैं सच कहूं तो ये दहेज के मामले में वो काफी नाराज है मेरे जबरदस्ती के वज़ा से ही वो मान गई है किसी की रहम और दया दिखाना उसे बिलकुल भी पसंद नहीं सवभिमानी है वो अपना सवभिमान बहुत अहम होता है सर आपका क्वाटर लाक रूम पर रखा हूँ हाँ सर ठीक है वो अकेला हुना थोड़ा ठंड भी है तो हाथ पर के ठंड को भगाने के लिए एक दो पैक ठीक है सर कोई बात है मिलते हैं फिर ठीक है भाई देखो भाई मुझे अकेले चोड़कर चले गए वो आदा के भाने हो नहीं हुआ उसके लिए अपनी चान दवाकर चले गए ये भगवाद मैं अब क्या करूंगा माधुवन अपनी बेटी को कैसे चेहरा दिखाऊंगा और उन गावालों को मैं क्या जवाब दूँगा जो कुछ सोचा था सब मिट्टी में मिल गया जो चिता जलने वाली है वो सिर्फ काउंडर की नहीं काउंडर के साथ साथ मेरी भी मौत हो गई अब मैं क्या करूं मेरे पास अब कोई रास्ता नहीं है माधुवन सर आप ये क्या कर रहे हैं मुझे लोग को मत मुझे बहुत नुख हो रहा है मुझे पीने दूँ मैं नहीं पीने दूँगा मुझे पीकर बेहोश होना है अरे छोड़ो माधुवन सर नहीं तो मुझे नीन नहीं आएगी माधवन, मरी बासुले, छोड़िये, आप लोग ये क्या कर रहे हैं, तुम जो यहां से, बोला ना छोड़िये सर, माधवन, आपको क्या लगता इसे पीने से आपका दर्द खतम हो जाएगा, तो पी लीजिए, सर आपकी परिशानी क्या है, कि आपकी बेटी की शादी हो आपको किसी से मागने के जुरत नहीं, फिर, आपको जो पैसा मिलने वाला था समझे मिल गया, ठीक है, लेकिन वैसी बात नहीं है, मैं क्या बोल रहा हूँ, लेकिन वैकिन कुछ नहीं, अगर आपका मन है तो थोड़ा सा पी लीजिए आपको अच्छा लगेगा, सब ठीक ह जाएगा, कल मिलते हैं माधवन थोड़ा सा पीने के लिए बोला तो आपने इतना पी लिया, ये क्या है सर माधवन, मेरी इज़त बचाने की बात किया ना तुने, तु मेरा बैटा है यार, इसलिए मुझे तुछ से बहुत बाते करने हैं हम सारी बाते कल करेंगे सर नहीं, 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 सिर्फ मेरी बेटी के ही बात नहीं मेरी बीवी से भी नहीं बोला है तुम भी नहीं जानते हो ऐसे बहुत सारे मामले है वो मुझे बोलना है सर सुनिये तुमसे सब कुछ बोलना है हम सारी बाते कल भी कर सकते हैं, रात होगी आप जा कर सोजाईए तो मेरा बेटा है, तुम्हें मेरी इज़त बचाई है, तेरी हर बात मौनूंगा मैं मैं बोल रहूना, मेरी बात सुने, आप जाकर सोजाईए सभाल के यह आदमी था क्या, हाँ सर क्या बात है सर, तेरा नाम माधोन है क्या, आहां सर, तामिल है, नहीं सर, मल्याली हो, मेरे साथ चलो, चल, यह शट बात में पाहिनना, अभे चल, अरे, चल, अरे, चल, अरे, तब लोग सही से ख़़े हो, हाँ, इस आदमी को तुम जानते हो क्या, मास्टर जी, अंदर नहीं जाना, इस आदमी को और तुमारा को जगड़ा हुआ था, जगड़ा, नहीं सर, यह मेरे पिता जी के बराबर है, पिता जी के बराबर, अन्ना, दुराई बोड़ी को पोस्ट मॉटम के लिए हॉस्पिडल भेजो, तुम मेरे साथ आओ, तुम मे बहुत ठीक किया है, यह शक्ती, वेल, शक्ती वेल, जानते हो क्या, लुखे कहीं के, सर, मैं ऐसा आदमी नहीं हूँ, मेरा भरोसा कीजिए, भरोसा करता हूँ, पोस्ट मॉटम की रिपोर्ट आने तो, बाद में तुम पे भरोसा करना है या नहीं, इसका फैसला लेता चल अंदर चल, पड़ा रहे अंदर, मेरे सामने ही नाटक करता है, हाँ अंदर, मा, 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 विल्टा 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 बेटा बेटा क्या हो अमा मेरा बेटा किसी खत्रे में है मुझे ऐसा लगता है नहीं तो बार-बार मुझे ये सपना क्यों आता क्या सपना देखा मुझे ऐसा लगता है मेरे बेटे के उपर कोई हमला कर रहा है बेवज़ा हरवन तुसकी बारे में सोच ते रहती हो न उसकी वज़़से अभी तक आया नहीं वो, ऐसे कैसे कहां चला गया है, हम बाहर जाकर ढून कर देखते हैं भाई कोई छोटे बच्चे थोड़े, पहली बार ही थोड़े बाहर गये हैं, उनका घमन तूटने के बाद वो अपने आप आ जाएंगे, मा चुपचाप सोजाईए भागवान, मेरे बेटे की रक्षा करो सर उसे लेकर आओ पूलिस ऐसी ही होती है, जिस पर शक है, उसे कस्टडी में लेकर सवाल करना ही पड़ता है ये हमारी ड्यूटी है अगर निर्दोश है, ऐसा पता चलने के बाद माफी भी मांगूंगा, यही शक्तिवेल है वो जो बुज़ुर्क मर गया, वो हार्ट अटेक की वज़ा से मरा है, ऐसा पोस्ट माटम की रिपोर्ट में कन्फरम हुआ तुम अब जा सकते हो सर, वो मैनन सर की बॉड़ी अरे, वो बॉड़ी बॉड़ी लेकर उनके रिष्टेदार कब के चले गए उर्बंगलम, उर्बंगलम, चलो, चलो, जल्दी चलो, उत्रो, उत्रो ये जो रहें, तुमें लिगी नहीं, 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 आपना भाई, सही से देखो, कुछ सोटी ना हो ये रेले स्टेशन के मास्टर विश्वनाद जी का घर कहां पर है? उनकी लाश का जो क्रिया करम होना था, वो सब हो गया है मैं पल्नी से आया हूँ अरे जब्बार, अपने जो मेनन मास्टर मर गए है, उनका कोई महमान आया है क्या कहां महमान? आप पल्नी से आया हो? अच्छा, पल्नी में किस जगा से आया हो? आप मल्यालम में बात कर सकते हैं, मैं समझ लूँगा मतलब तुम मल्यालम जानते हो? मल्यालम भी और तमिल भी जानता हूँ अच्छा, तुम मेरन मास्टर के दोस्त हो तुम तो चलो, आओ बैठ जाओ नहीं, मैं यहां बैठ गया हूँ आप यहां बैठिये, मैं आगे बैठता हूँ आप पीछे बैठिये मैं कहीं भी बैठ जाता हूँ पहले ही किक में स्टार्ट हो गया ओटो अभी तुम बाहर आने वाले हो या नहीं? तुम लोग इस तरह तमाशा देखते खड़े मत रहो तुम लोगों में इसे कोई अंदर जाओ और इस बुड़ी को बाहर आने के लिए बोलो क्या है? तुम लोगों में इसे किसी के बोलने से वो बात नहीं मानेगी, क्या? तुम लोग इज़ददार लोगो बात में मत बोलना कि जॉर्ज घर में घुसकर शोर मचा रहा है ऐसी शिकायत मत करना बेटी, तुम कहीं मत जाना तो क्या करूँ? वो मनमानी करता रहेगा और हम सुनते रहें वो कोई हमारा सरकार और हम उसके गुलाम नहीं है क्रिश्न वर्या मास्टर को आने दो हिसाब के बार में बात कर लेंगे क्या बात है कोई कुछ बोल नहीं रहा है तुम लोग बुला रहे हो या हम उसे बार निकाले मास्टर का कोई रिष्टेदार उनको बुलाने गया है अच्छा, उनकी छोटी बेटी गई है क्या आने दो साइड हो जाओ, साइड हो जाओ, साइड हो जाओ यहां क्या हो रहा है, तुम्हारी परिशानी क्या है जोड़ परिशानी क्या है, तुम मास्टर को जानते हो इस जोर्ज को जो पैसा मिलना है उसका फैसला आज ही हो जाना चाहिए, यही मेरी परिशानी है आज देता हूँ, कल देता हूँ, पलनी से काउंडर से पैसा दे देंगे, तब देता हूँ जिसने बोला वो तो चला गया, अब मैं क्या करूँ? अभी अभी उनका इंतकाल हुआ है, ऐसी परस्थिती में जिस घर में मर्द नहीं है, वहां करके शोर मचा रहे हो तुम मास्तर जी आप बेकार की बाते मत करो, चिता जलाने के बाद हम मिलकर फैसला करेंगे, ऐसा आप बोले थे, नहीं तो मेरे कर्स का फैसला लिए बिना बौडी को ले जाने नहीं देता मैं, एक या दो रुपया नहीं, कई बार थोड़ा थोड़ा लेकर ब्याज मूलधन के स जानते हो, हम लोग आपसे मांगने नहीं आये थे, जब पैसो की जरुवत पड़ी थी, तब आप खुद सामने से आकर देते थे, और जब आपको जरुवत पड़ी थी, तब पिताजी ने खुद आपके मदद की थी, इस हाल में, इन लोग को हम पर जरा भी दया नहीं आ र का पेपर मेरे पास है, चाहे तो मैं दिखाता हूँ, विश्वास नहीं है, ऐसा नहीं बोला, अगर मेरे पिताजी ने कर्ज लिया है, तो उसे हम चुकाएंगे, लेकिन इस तरह आप हमें धमकी मत दो, ठीक है, नहीं करेंगे, मेरे पैसे कहां से देंगी आप, प्राइमरी और तुम घर वाले मिलकर धोका देने का मत सोचना, ऐसा करोगे तो तुम्हारा ही बुरा होगा, कब दोगी, क्या हुआ, शब नहीं निकल रहा क्या, हाँ, अरे जिखे दो को अफोना या, हे भगवान, यहां तो पूरे गाम वाले एक साथ खड़े हैं, यहां पर जब के दोस्त आएं, आपको अभी आना चाहिए था, आप अगर वक्त पर पैसे दे देते, तो आज वो आदमी जिन्दा होता, बे मौत मारा नहीं जाता, हमें इस तरह बेज़त होने की परिस्तिती भी नहीं आती, वो क्या है कि मैं, अरे अभी आ गया ना, भगवान ने तुमा मैंन आपके उपर बहुत विश्वास करते थे, काउंडर आपके पैसे मिलने के बाद हर रसम को पूरा करके मेरा की शादी करना चाहते थे, जोर्ज, अभी शोर मत मचाना, देखो, मैंन घर के कागजात को गिरवी रखकर, जिसको पैसा देना है वो आदमी ये है, पैसे ले मैंने के लिए जगडा करने आया था, करजना चुका पाने की वज़ा से, काउवालों के सामने, बेज़जद होकर सर जुकाए खड़े, वैसे, आप जो बोल रहे थो, इस आजमी के जमाग में ठीक से गुसा नहीं ऐसा लग रहा है, तामिल में समझाओ उसे, काउंडर बहुत अच्छे मलयाली बोलते हैं, इनका मलयालम नहीं सुना, तो क्यों अपना मूँ नहीं खोल रहा है, है, आपको जो पैसा देना है, वो मैं दूँगा, लेकिन फिलहाल के लिए मुझे थोड़ी और मौलत चाहिए, मौलत चाहिए, कितने दिन के लिए, मैं ग हरोसा करकर यहां से गए थे, आपके आने तक में इदजार नहीं कर सकती, पैसा लेने के लिए कहां जाना है, मैं भी साथ चलूँगी, बेटी ये तुम क्या बोल रही हो, ये आदमी वापस आएगा इसके क्या गैरेंटी है, देखो, मेरी बात मानो इसके पैसे लटा दो, इसकी बात में भी एक न्याय है, देखी, ये ठीक नहीं होगा, क्यों ठीक नहीं होगा? वो क्या है कि आप लोग साथ में आएंगे, तो ठीक नहीं होगा, मैं कहीं नहीं जाऊंगा, ठीक है? तुम जाओगे, आओगे, मैं नहीं जानता, मुझे मेरा पैसा चाहिए, मैं अगर जाद हुआ तो ब्याज मिला कर दे दूगा आपको ठीक है लेकिन नहीं दिया तो तो फिर मिलते हैं गाड़ी निकालो अब ही आगे पूरा पैसा चुकाने तक सब लोग अपने घर में जाएए जाएए देखा नर्सिम्मा फिल्म में लाल भाई और तिलक भाई के सामने ममूटी को जैसे लाकर खड़ा किया था उसी तरह से सही वक्त पे काउंटर को लाकर पोचाया ना इसे कहते हैं जब्बार अगर आपको इनाम देगो तो जब्बार छोड़ेगा ने सही वक्त पर पैसा नहीं देगा तो इसको कैसे इनाम देना है ये मैं चानती हूँ काउंटर जी दोगा मतो ट्वेंटी रूपीज दो हूँ थैंक यू अंदर तलकर बैठते हैं आईए ये भगवान जय हो जय हो उस आदमे को इस घर में रखने की क्या जरूवत थी हमारे घर में महमान आया है तुम्हें ऐसा बोलना चाहिए क्या वो किस लिए आया है ये कौन जानता है ऐसे ही किसी अंजान इंसान से तुम्हारे पिताजी दोस्ती करेंगे ऐसा तुम लोग को लग रहा है क्या मैंन सर के परिवार को इस तरह दुख में देखा नहीं जा रहा है उसने ऐसा बोला तो मेरी आखों में आसू आ गए मा आप भी ना पैसा देता हूं बोलकर धोका देने वाले आदमी पर भरोसा कर रही हो धोका देने वाला आदमी होता तो इतना दूर आता क्या वो इस पूरे कर्ज को कोई चुका पाएगा क्या वैसे हम जो खाना खाते हैं ये खाना काउंडर खाएगा क्या और क्या है घर में एक आदमी होने पर उसे भूका रखकर हम कैसे उसे अगर चाहिए तो कहीं भी जाकर खा ले बापरे वो कैसे हो सकता है बेटी ऐसा वैसा कुछ भी नहीं है उस आदमी से जादा हम दर्दी मत दिखा पैसा देने तक हमने उसे किराई पर रखा है ऐसा सोचनों कीक पासे सब काम हो रहा है मीरा बेटा मीरा जरा इधर आऊ इधर आऊ जरा उस माधवन को देखो ए तुम क्यू गाय का दूद निकाल रहे हो इस बर्तन को देखते ही लगा कि इसमें दूद निकला जाता होगा इसलिए मैंने इसमें दूद निकाला, है की नहीं? सच कहूं तो मुझे भी ऐसा ही लग रहा है क्या लग रहा है? नहीं, एक अंजान आदमी को देखकर लात मारने वाली गाये है वो, लेकिन ये तो जिसके पास प्रभो की महिमा हो, वो अंधेरे में भी उजाला कर सकता है इनसान होने के नाते, किसी भी जीवित प्राडी को प्यार दिखाएं इतना ही काफी है हम जो भी बोलते हैं, वो सुनते हैं वैसे नाम क्या है, मुझे समझ नहीं आ रहा, मैं क्या क्या कर बुलाओं भारती नाम है लगता है भारती की तबे ठीक नहीं है, इसलिए उसने कम दूद दिया है अरे, भारती मेरा नाम है अरे बापरे, मुझे माफ कीजिएगा, मुझे लगा भारती गाय का नाम है उसका नाम अम्मो कुट्टी है अम्मो कुट्टी की तबे थोड़ी खराब है और इसकी वज़ा है कि कोई अपना मलमुत्र बरदाश्ट कर सकता है क्या? किसी को पसंद आता है क्या? नहीं हमें ही नहीं, जानवरों को भी नहीं पसंद आता घर में लड़कियों के रहने का क्या फैदा फिर? आंगन में इस तरह का मलमुत्र पड़ा रहेगा तो इसका दोश इंसान और गाय को दोनों को लगेगा इसलिए अम्मो कुट्टी के तबेले को सही से साफ करना चाहिए वैसे अभी अभी जो मैंने कहा वो बात आप तो समझ ही गई होंगी है ना? ये काउंडर है या दूद निकालने वाला? सुनो, जरा रुको वैसे तुम दूद निकालने और तबेला साफ करने आये हो यहाँ जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी पैसे देने के बारे में सोचो हर हरो हर हरा मा मा मैं जा रही हूँ मीरा जी पारूल कॉलेज जा रही है क्या? नहीं कोड़े कनाल जा रही हूँ ऐसे गुस्सा मत कीजिए एक बात बुलने आया था क्या है? ये लिजिए ये क्या है? ये एक लेटर है आपको तो मानना पड़ेगा इसी बात को दिल में रखकर तुम यहाँ से नहीं जाओगे है न? यही बात है न? लेकिन इस मीरा के पास ये खेल नहीं चलेगा मुझे तुम ठीक से जानते नहीं हो रुको रुको ये तुम क्या बोल रही हो? तुम टाउन जारिती सिले पोस्ट करने के लिए कह रहा था पैसे का मामला सॉल्फ करने के लिए ये लेटर मैंने अपने दोस्ट को लिखा था लड़कियों को शक नहीं करना चाहिए जहां मर्द होते वहां तो बिल्कुल नहीं मदद करने वाले का गला दबाना तो सुभाओं में है लड़कियां हमेशा ऐसी ही होती है अरे बिना वज़े जाने मैंने कुछ भी बोल दिया उस वज़े से मेरे उपर जादा इल्जाम मत लगाओ लाओ मैं पोस्ट कर दूँगी पैसे के लिए है ना पैसो की ज़रूत हमें भी है नहीं इसे पोस्ट करने के कोई ज़रूत नहीं जबान दिया है तो उसे मैं पूरा करके ही रहूँगा क्या परेशानी है क्या नहीं है ये पूछ ये पूछए इसे पहली बार देखा है मैंन सर्ने अपनी बेटी के बारे में मुझे पहले ही बताय था लेकिन अैसी मुझे पता नहीं था इसमें बुद्धि नहीं है इस तरह वो हर्कत स्रिफ बाहर दिखाती है लेकिन अंदर से बहुत नरम है वेचारी हाँ क्यों हस रहे हो कुछ नहीं माजी मेरी मा मुझे भी ऐसे ही बोलती है यह क्या तुमें बच्पन में जैसा देखा था वैसा आज नहीं हो अरे मोहन बाया मुझे तो लगा सरकर से भागा हुआ कोई जोकर है इसका मतलब तुमारा शरीर ही नहीं तुमारे जुबान भी लब्य हो गई है यह गाड़ी कहा से लाए हो इसे तो लाल भाई ने कितने सिनेमा में इस्तेमाल किया हुआ है देखने से मेरे दिल को छू लिया मोहन कुट्टी का कभी किसी के ओपर दिल आ गया तो सम्झो मेरी है अरे बापरे ये कौन है मोहन कुट्टी है क्या मा अरे मोहन तुम रो क्यों रहे हो कुछ भी हो जब मामा मर गे थे मुझे एक मिस्कॉल भी करने का आपका दिल ने किया ये सब अचानक हो गया मोहन बताए तो कौन से नंबर पे एक नंबर तो तुम रखते नहीं हो इस एक्टिंग के फिल्ड में हमेशा हर बार नंबर बदलते रहते हैं ना तो कैसे मैं एक ही नंबर रखूंगा सिनेमा प्रोडिसर बनने के लिए कुछ दिनों से घूमी रहे हो कुछ बनाया है क्या ममूटी और मुहलाल मेरे फिल्मों में काम करने के लिए हमेशा से ही तयार है लेकिन एक कहानी भी तो मिलने चाहिए कहानी ढूनने के लिए मैं हैदराबाद तक गया था वैसे तुम तेलगो मूवी भी बना रहे हो क्या अभी अभी तु वापस आ रहा हूँ आते ही मामा के बारे में सुना बहुत दुख हुआ मामा ने शायद पैसो के बारे में नहीं बताया होगा चिता की आग भी नहीं बुझी और मैं पैसा मांगने आ सकता हूँ क्या वैसे माजी मीरा कहा है दीदी को आने में साड़े आठ बच जाएंगे यहाँ कोई तो एक पनली देश का आदमी आकर ठहरा है क्या है के मामा को जो पैसे देने वाला है वही आदमी है वो मतलब मुझे पास रहना चाहिए तो भी मैं यहाँ पर नहीं रहता हूँ तो फिर जिसे पैसा देना है उसे यहाँ पर क्यो ठहराने का जब पैसा मांगने के लिए जोर्ज यहाँ अकर शोर मचा रहा था ना उस समय आया था काउंडर हमारी मदद करने के लिए फिर भी लो आ गया वो भागवान ये कौन है मोहन कृष्ण सर जी आप कब लेंड हुए शुटिंग आव है काउंडर का नाम सुनकर मैंने तो सोचा कि कोई बुढधा होगा पर ये तो हट्टा कट्टा शरीर वाला है तुम्हारे मामा ने तो इसे खुद के बेटी की तरह माना है ऐसा इसने बोला होगा वैसे एक जवान लड़की इस घर में रहती है एक नहीं दो ठीके ठीके जितना जल्दी हो सेगे उतना जल्दी पैसा देकर जगा को छोड़ दो समझे नहीं तो इस मोहन कृष्ण के फिल्म के बारे में तुम नहीं जानते पहले घर जाकर अपने पत्नी और बच्चो को देखो मोहन कृष्णन सब कुछ बरदाश्ट करने वाली पत्नी को तुम छोड़ने की बात करे हो ये तो दोखा है सच बोलो तुम हो कौन तुम इस तरह मल्यालम साफ साब बोनना कहां से सीखा बताओ मैं कोई भी हूँ पर इस चोखट पर तुम्हें कदम नहीं रखना ऐसा मेलन सर ने बोला था इसका मतलब मामा ने तुमको मेरे बारे में सब कुछ बता दिया है माजी फिलाल के लिए मैं जा रहा हूँ लेकिन मामा को मुझे जो पैसा देना है वो नहीं चाहिए ऐसा मैं सोच रहा था लेकिन अब तो मैं लेकर ही रहूँगा कुछ भी हो काउंडर जी आपको मानना पड़ेगा सी बी आए फिल्म में सेदु रमन नईयर की तरह मोहन सर के मूँ के सामने ही अपनी बीवी बच्चे की बात को लेकर उसे इला कर रख दिया जैसा तुम लोग सोच रहे हो ऐसा नहीं है उस जौर्ट से भी ज्यादा बेकार है ये तो मा जी आ बिल्कुल में डरीय सर ठीक हो जाएगा ये लो बाइ जबी कहो काउंडर दिल से अच्छा इंसान लग रहा है इस मोहन कृष्ण के वोते हुए इस गाउं में उस काउंडर का रहना बहुत मुश्किल है पुलिस मेरी जैब में है इस सेल से ऐसा एक नंबर लगाऊ ना तो माफिया का पूरा गैंग आ जाएगा ये कौन है माफिया दीदी सिनेमा में स्टंट मास्टर है ये भगवान वो सब नहीं चाहिए मोहन मोहन सर जैसे आप सूच रहों ऐसा नहीं है ये काउंडर बहुत मासूम इंसान है ओहो तो तुम अब उसके आदमी बन गये हो कोई बात नहीं बन जाओ लेकिन मेरी फिल्म की जब शूटिंग होगी तब वहां आस पास दिखाई मत देना माफ कर दो फिल्मों में आक्टिंग करने की बहुत ख्वाइश है मेरी मुझे क्या करना होगा काउंडर के साथ फ्रेंच्छीप को कट करना होगा मेरे साथ जी और दो जवान लड़कियां उस घर मे रहती है मैं माधवन का लेटर पढ़के आया हूँ माधवन वो माधवन कोन है मेरा शिष्य है आपका शिष्य हाँ वैसे उसमें इस एड्रस पे आने के लिए लिखा है येलो तुम्हारे शिष्य माधवन मेरे ससुर के घर के एड्रस पर आने के लिए लेटर क्यों लिखे इसलिए मैं यहां आया हूँ तो फिर उस कंडेक्टर का नाम माधवन भी हो सकता है क्या काउंडर ठाकुर ये सब मैं नहीं जानता हूँ नंदगाओं के माधवन से मिलने आया हूँ मैं हे भगवान चाहिद पैसा लेकर आया होगा पैसा? कौन सा पैसा? मेरे ससुर को जो पैसा देना था वो वो सब मैं नहीं जानता हूँ तो फिर तुमको खत लेकर किसले बलाया था? वो साफ साफ मल्यालम भाशा बोल रहा था तभी मुझे शक हो रहा था और वो शक सही निकला सच बताओ अपने नाम को छुपा कर जवान लड़कियों को लुभा कर बॉम्बे दिल्ली में रहने वाले सेक्स रेकट को बेज कर तसकरी करने वाले गेंग के हो ना तुम्हारा इस शिष्य है ना वो ये बेकार की बाते मत करो बोलना क्या है मैं तो तुम से उगलवाऊंगा तुम दोनों को पुलिस में पकड़वाऊंगा अरे बोलो साच बोलो अरे नहीं इस तरह बच्पन का खेल मुझे मत सिखाओ अरे ये टाओंगा क्या करोगे क्या हो गया है अस्ते वाली चिपकली को अंदर डाल दिया है गाडी के अंदर बिठाने के लिए नहीं हो रहा था इसलिए खड़ा ही रखा है ये क्या हुझे उतार दो बैजी अभी थोड़ी तेर में आते ही होंगे तुम्हें कुछ तो परेशानी है तुम्हें जीना नहीं आता है ऐसा जब तुम्हारे भाई लोग बोले थे तो मुझे लगा था कि उन्हें कम अक्कल है लेकिन अब मैं जान गया ओन लोगों ने जुका हाँ वो सही था अपने ही घर को छोड़कर किसी काउंडर के पैसे को चुकाने के लिए यहां आकर बैठे हो उसी वज़ा से सबको लगा कि मैं पैसा देने वाला काउंडर हूँ तो सम मुझे उसी नजर से देखने लगें तो उनको बचाने के लिए मेरे पास एकी रास्ता था और उस परिवार से मुझे लगाउसा हो गया मेननसर को मैंने जुबान दी थी कि उनकी बेटी मीरा की शादी में मैं कुछ मदद करूँगा दस या बेस अजार का मामला होता तो छोड़ो जाने दो हम बोल सकते थे अब उसके करज को चुका कर उसकी बेटी की शादी करवाने की बात कर रहे हो ये मेरी समझ में नहीं आ रहा किसी वज़े से मैंने किसी को कुछ नहीं बताया किसी की रहम और मदद की मुझे कोई ज़रुत नहीं है खास करके उस मीरा की आज कल के जमाने में भगवान भी किसी की मदद करता है तो उसे माइक लगा कर गाम वालों को डिनोरा पीड देता है तुम्हें समझाने से कोई फादा नहीं तुम काउंडर नहीं हो ऐसा बोलने पर वो लोग भरोसा करेंगे क्या गुरु जी जैसा मैं बोलता हूँ ऐसा करिए सतीर को समझाने के कुशिश करिए और एक बार सोच समझ कर बोलो सोचने वाली कोई बात नहीं है एक और बात पूछूं क्या, सच बोलना, तुम इस घर के लड़की से कुछ तो, ऐसा कुछ नहीं है काउंडर जी अब, हाँ माजी काउंडर जी, आपके मामा आने वाले थे, वही मामा है क्या मामा कौन है मैंने न से बोला था, मेरे मामा जी आने वाले है नहीं, शाम से पहले घर वापस जाने का ये सोच कर ही आया था क्या? ये कह रहे है कि ये शाम होने से पहले ही चले जाएंगे तो फिर जाने दो तुमने मुझे यहां का मामा बना दिया ना, मेरे पास कोई रास्ता ही नहीं था ये कौन है? अरे जोज भई आप, किसकी तलाश में आये हो? किसी को ढूंड कर ले जाने के लिए नहीं ये क्या बात है? जगडा करना छोड़ दिया क्या? हम उस सिनेवाँ वाले मुहन से मिलने आये थे कहा है वो इस समय? हाथ दोनों नीचे आ गया है लेकिन उसका शरीर काम नहीं कर रहा है शरीर में और इलाज करना बाकी है वो इलाज करने के लिए शरीर पर मसाज कर रहा है तो फिर उसको जो मार लगी है तो उसमें चोड बहुत आई होगी कमर और पीट की जगा पर अच्छे से वादमी ने बहुत अच्छा मारा ऐसा वैज जी कह रहे थे और एक हफ़ता और इलाज की जरूरत है देखो आदमी मोन कृष्णू जोर्ज भाई अब मैं कैसे मेरा के गले में मंगल सूत्र डालूंगा हाथ भी ने उठा सकता, देखो अब में क्या करूँ रो मत, सब ठीक कर देंगे हम तुमारा ये हाल जिसने भी किया होगा, उसका भी हाल हम यही करेंगे अब मैं ऐसे ही पढ़ा रहा तो उसको सबक कैसे सिखाऊंगा तुम सिर्फ एक शब्द बोलो काफी है इससे भी बड़े बड़े लोगों को सबक सिखाया है इस जॉर्ज ने ऐसे ही मैं थोड़े इन लोगों को पाल रखा हूँ कितना भी पैसा खर्च होने दो मुझे उससे बदला लेना है सिर्फ उस आदमी को ही नहीं उस काउंडर को भी यहां से भगाना है उसके इस धर्ती पर पैर रखने की वज़ा से ही ऐसा हुआ है जरूर उसको सबक सिखाएंगे उसके यहां आने की वज़ा से ही मेरे मूँ में आने वाला निवाला नीचे गिर गया है वो जमीन और वो घर मेरे हाथ से निकल जाएगा ऐसा मुझे डर लग रहा एक मौका मिलने तो उसके टुकड़े टुकड़े करके कुट्टे को किला देंगे तुम भी मत रखो उसका असली नम माधवन हो सकता है जो ढूडने आया था उसका मामा वो भी इसी नाम से बुला रहा था मुझे तो शक है वो आदमी काउंडर ही है क्या क्यों? काउंडर लोगों का माधवन नाम नहीं रख सकते क्या पिता जी उससे अपना बेटा मान लिये थे ऐसा मेरा दोस्त बोल रहे थे देखो बेकार की बाते मत करो हाँ माजी, माजी देखो काउंडर बुला रहा है अभी अभी बोल रही थी ना तुम्हे हे भगवान किस लिए इतना खरीदा इसे मैंने बगल के तलाब में देखा तो मेरा दिल क्या कि मैं लेता हूँ वैसे इस घर में क्यों शाकाहरी बनता है न अगर मसाला पीस कर इसे बनाए तो मज़ा आएगा जीब का टेस्ट बदल जाएगा इस तरह खरिददारी करके खाना खाने के लिए ये कोई होटेल नहीं है तुम अपने आप बनाकर खा लो काफी है मा वो मछली से दे दो ये क्या है बेटी माधवन बहुत दिल से लेकर आया है न माधवन? कौन है माधवन? काउंडर का नाम ही माधवन है है ना? माजी मैं अब आगे से माधवन कहकर ही बुलाऊंगी तो फिर माधवन तुम जैसा चाहते हो वैसा सालन बना कर देते हूं अरे बेटी रहने दो मैं बना दूंगी मचली खरीदने पर इतना चिलाने की क्या जूरत है हाँ है आपकी उस्टूडियो में जाकर हमारी फोटो लिये थे ओ तो ये बात है क्या कुछ दिन पहले फोटो सोधारने की बात माणे की थी मैंने सुना था टाउन स्टूडियो में हो सकता है तो इसलिए बस ऐसे ही जाकर पूछ लिया था फ्रेम लगाकर रेडी है उसने ऐसा बोला तो मैं ले आए इसमें गलत क्या है क्या है जब मैं लेने गई तब उन्होंने कहा काउंडर लेकर गया है ऐसा बोलकर हस रहा था बहुत गुसा आया था जामते हूँ अब इसमें शरीर का पने जैसा क्या है मैंनन सर मेरे पिताजी जैसे है उनका परिवार मतलब मेरा परिवार इसलिए मैं इतना ख्याल रखता हूँ अगर पिताजी के उपर इतना प्यार है तो जितना जल्दी हो सकी तुम्हें पैसे देने चाहिए सारा हिसाब किता मेरे पास है किसको पैसा देना है मैं सब देदूँगा तुम्हारी शादी करवा के ही ये माधवन्यास जाएगा शादी? क्यों नहीं करना है क्या? सुनो, जादा चड़ाओ मत मेरी जो जबान है वो काली जबान है गुस्ते ने कुछ बोल दिया ना तो ये आखिर किस तरह की लड़की है? तुम्हारे भाई लोग ने जो लिखकर बटवारे का पेपर दिया जब वो जमीन को बेच रहे थे तब तुम्हारे नाम पर भी जमीन का कुछ हिस्सा रख दिया था तुम्हें क्या लगता है कि जो तुम्हारी खाली जमीन पड़ी हुई है उसकी कीमत कितनी मिलेगी? कोई आइडिया है? शादी में मदद करने के लिए जो भी तुम उधार देकर रखे थे वो पैसे तुम्हारे नाम पर छोड़ दिये है वो सब काट कर बाकि तुम्हें जो मिलने वाला हिस्सा इतना ही है बैटा जो बटवारा हुआ उसके मताबिक जो भी जमीन का हिस्सा तुम्हें मिलने वाला है वो इतना ही है जब तुम साइन करोगे तो तुम्हें मिल जाएगा ऐसा उन्होंने कहा नहीं गुरुजी, मुझे कुछ नहीं चाहिए, इसलिए तो मैं वहाँ से आ गया, और कोई बात नहीं है, अपने कंधे पल लेकर जिसने मुझे लोडिया सुनाई, वो खोन कहीं तुरिष्टा है, उन्हें सब कुछ दे दिजिए, उन लोगों को ले लेने दो, अच्छा मा न कुछ बोला क्या, मैं घर नहीं गया था, नंदू के घर में कुछ चर्चा हो रही थी, मा को इस बारे में बताने की जरूरत नहीं, ऐसा वो लोग बोल रहे हैं, मैं कहा हूं किसे ने पूछा क्या, तमिल नाडू में बिजनेश शुरू करने गया था, ऐसा उन लोगों निक महन सर, मेरे लिए उने थोड़ा समझाईए, मैं अरे अभी नहीं करने के लिए डियालोग बोलना पड़ता है, मैं कोई भी डियालोग बोलूंगा, मारा आया डियालोग बोलने वाला, निकल, निकल, मनोस्तर, यही वो घर है, इसके बारे में मैंने कहा था, एक्स्ट्रीज सर में एक बड़ा सीन मिलेगा, सर, हे बगवान, आप म्यूजिक डिरेक्टर मनोहुर सर है, सर आपका गाना मुझी बहुत पसंद है, यह जया है, मामा जी की सेकेंड डॉटर है, कॉलेज में पढ़ती है, अरे तुम तो सर का गाना सुनकर होश खो बैठती थी थी ना, अब कुछ मत करना, वही काम के बारे में बोल रहा हूं मैं, कुछ मत करो, जैसा है वैसा है, सही ना, प्रदीप, सर, उको मैं आता हूँ, कुछ और रिक्षा वाले का करेक्टर होगा, कैसर, किस से पूछ कर तुम इन लोग को यहां लेकर आया हो, तुम यहां फिम की शूटिंग नहीं कर सकते, जब मा लक्षमी अपने घर आती है, तो उसे चोखट पर रोक कर बाहर नहीं भेजना है, जो पोई भी होने दो, यहां शूटिंग नहीं कर सकते, तुम जाओ अंदर, ऐसा कुछ नहीं है, बहुत ही अच्छा किराय मिलेगा, दस पंदरा दिन के लिए चाहिय तुमको जो पैसा देना है, वो डायरी में लिख रखा है, इनके सामने बेज़दा थोने से पहले, उनको यहां से लेके चुपटब निकल जाओ, यह बोलने वाला तू को होता है, जिसे बोलना उनको बोलने दो, उनको लेकर चले जाओ यहां से, आज नहीं तो कल मीरा के ग काउंडर जी, मैं तो भी उससे बड़े रोल के एक्टिंग कर रहा हूँ, इस आदमी के कहने पर हम लोग यहां थे, अगर पसंद नहीं है तो नहीं चलिए, सुनिए, इससे भी अच्छा घर देता हूँ मैं, चलता हूँ, अ, असर रुकिये मैं भी आता हूँ, मा बेटी को तुम लभा कर रखे हो न, हम जरूर मिलेंगे, जैसी तुम्हारी मर्जी, यहीं पर रुकना, आईए, आप लोग बैठिये, मैं बुला कर लाता हूँ, मा जी, क्या है, यह ज़र अच्छे से कपड़े सुखाओ, अरे मा जी, मैं आपको कब से आवाज दे रहा हूँ, जिस क काम से गय थे, उसका क्या हूँ, यह रहें, कागजात, आधार कार्ड और पेपर, और यह जिस पर मेनन सर ने अपना साइन किया था, हाँ, बेटी हमारे उधार के कागजात के पेपर मिल गये हैं, मैंने अपना वादा पूरा किया, आप लोग हमेशा ऐसे ही खुश रहे हैं, मैं प्रातना करूँगा, अब जोर्ज भाई से डरने की कोई ज़रत नहीं, अभी तो मोहन कृष्णन का उधार भी चुका दोगे तो अच्छा होगा, अब आप खुश है ना, खुशी हुई बे आप इनसे खुद बोल दीजिए, क्रिष्णवारिया मास्टर और माधाव, दोनों ने बाला कृष्णन के पिता जी को सारी बा समझाई थी, अगर आप राजी हैं, तो मैंन सर ने जो शादी तय की थी, वो शादी करवाने को तयार हैं, अगर हम लोग राजी नहीं हुए त तुम इस मामले के बीच में मता आओ, अगर तुम राजी नहीं हो, तो कोई बात नहीं है, लेकिन पिता जी के मरने के बाद भी वो लोग अपना चेहरा दिखाने नहीं आए, ऐसे लोग है, वो क्या है, वो लोग तो कुछ, बात में भी आकर मिल सकते हैं, बात ये है किताब किसी बहानी की जरुवत नहीं है, जो उधार लेकर चुकाय बिना मर गया है, उसके घर में शादी करेंगे, तो उधार पुरा उसके सर पर आ जाएगा, इस डर की वज़े से उन्होंने ऐसा किया मीरा, इस तरह गुसे में आकर कुछ भी मत बोलो, जो नहीं आ सके माफी मांगरें इतना ही काफी है कुंडली को देखकर सब रिष्टा तै हो गया ना बेटी कुंडली के साथ साथ दिल भी मिलने चाहिए ना मास्टर जी बड़ा कुंडली की बात को देखकर मुझे जो समझना था मैं समझ गई आप इस आदमी को समझा कर भेज दीजे मास्टर जी बड़ा आया खुश खबरी देने के लिए हाँ आओ आओ मेरी एक्टिंग मेरे पास होती ही जोड़ भाई अपनी एक्टिंग अपने पास ही रखो लेकिन ये आटो रिक्षा जो है वो जोड़ किया हाथों मी राएगा जबबार बेटा अरे भाई ऐसा मत कर ना माह हॉस्पिटल मास्वज़ जासे भगवान की कसम मैं अगले दिन दे देने का हाँ तुमारा सिनेमा कहां तक पहुचा वो जोड़े पर दिया हूँ अपने जोसप भाई के कहने पर वो सपरेने दो अंजा गाउं का मुटपन आया क्या उसके लिए क्यो ही चक रहो तुम घर पे जा के मिल लेंगे उससे मिलकर कुछ बात करनी है उसके लिए तो काउंडर वहां हिफाज़त करने के लिए खड़ा है ना और उस आदमी से मुझे अब किस बहाने से जाओं पांच हजार रुपए थे क्या तुमारी बात को सुनकर लगा की एक दो लाग रुपए होंगे ये सही बात थी मैंने ले ले लिया ना लेकिन मेरे स चलो जाने दो चलो चलो आओ आजाओ शादी कराने वाला जब ब्रोकर घर आया था उसको भगा कर रख दिया ऐसा सुना था मैं तुमारे दिल की बात को जाने के लिए इंतिजार में खड़ा था चली जाना इतनी जल्दी क्या है मेरा दुखी मत होना मुझे तुरन तलाग मिल जाएगा वैसे हो मेरे मन के मुताबिक चलने वाली लड़की नहीं है अगर तुम मिल गई तो सुनो अपनी जबान को लगाम दो क्या प्रोब्लम है हम एक ही परवार के लोग है कुछ भी बात कर सकते हैं मीरा तुम जाओ तुम कॉन हो उसके बॉड़िगाड हो क्या मेरे सामने हिटलर इगरी मत दिखाना यह पांडी देश पलनी नहीं है जिसको देना था वो दे दियाना अब निकलो यहां से माधौन काउंडर कैसे वो सोने का अंड़ा देने वाली मुर्गी है ना वही लड़की से मिल गई है वैसे ही चोड़के जा सकता है क्या मार कर दफना दो उसको बगवान इसके गुरु के हाथ उससे जो मार मुझे मिली है उसका दब तो रहने गए कर दो ओर तॉ क्शो घाइ क्षब प्राइ करныं कि एा ऩ। कर दो कर दो हुआ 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 है अब एक शब्द और उसकी मा और उसकी बेटी के बारिम कहा तो ठीक नहीं होगा घरीबों का खून चूसने वाले तुम जैसे लोगों को मैं जमीन के अदर गार दूंगा समझ गये क्यों जोर्च कुछ बोलना इस माध्वन को कब जाना इसका फैसला मैं ही करूँगा अब पीट पीछ अगर कोई बात की ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा समझ गए मैं जाओं क्या अक्सर लोगों को जगड़ा करके इस तरह चले जाने की आदत है लेकिन मैंने मार पीट करके आप लोगों का जो भी नुकसान किया है उसकी भरपाई मैं ही करूँगा मेरी बेटी तुम जरा शान्त हो जाओ देखो वो आ गया है बेटी तुम अभी उदर मत जाना मेरा हाथ छोड़ो अब खुश हो ना तुम इतने दिन हम तकलीफ में जी रहे थे बस बेज़त होना बाकी था लेकिन तुमारी वज़े से आज मेरा अभी मान तूट गया मेरा मैं कुछ मत बोलो उन्होंने जो पूचा उसमें क्या गलत है हम लोगों कुझे पैसे देने थे वो तो आपने दे दिया है न फिर क्यों हमारी इज़त को निकालने के लिए खड़े हैं चले जाना चाहिए आपको यहां से मा जी मैं तो हमारी शान जिन्दगी को बिगाड़ो मत मादवन कहा गया वो आदमी उठाने योगा मास्टर आपसे मिलने के लिए ही सोच रहते हैं हमकल हाँ मैं जानता हूँ मुझे पता चला सुभा तेवहार का इंतिजाम करने के लिए कलिया गाउं तक जाकर आया था टाउन में जॉर्ज के साथ कुछ मार पीड तो किया है पोलिस भी आई थी जाने वाले को कुछ बोल कर जाना था ना सुनने से पता भी चलता कि उन्होंने क्या बोला होगा पता चलने जैसा कुछ भी नहीं है आगे सूस आदमी को यहां पर रहना ठीक नहीं है काउंडर लगता है घर छोड़ कर चला गया क्या है वो खत है खत जरा पढ़ो मैं जा रहा हूँ मैंने आज तक किसी को दुख नहीं पहुँचाया है यहां आने के बाद मुझे मेरे परिवार जैसा ही लगा मैं प्रात्ना करता हूँ भगवान आपको सारी खुशियां दे जरूरत पढ़ने पर कुछ जादा ही अरिकार मैंने जता दिया हो तो माफ कर दीजेगा सब के लिए मैं प्रात्ना करूँगा आपका माधव यह नंदी गाउं बोला तो कुछ भी हो परिशानी तो दूर हो गई ना अच्छा ही हुआ कौन है मास्टर पल्ली के काउंडर का लड़का है तालाब के पास मुझे मिला घर का पता पोच रहा था मेनन का पुराना दोस्त पल्ली में रहने वाला काउंडर का लड़का है वो आदमी मर गया है मेरा नाम गड़ेश है यहाँ बैठने के लिए बोलिया मास्टर जी वहाँ बैठते हैं मेनन सर से कई बार मिला हूँ मैं किसलिए आया है जरा पूछे मैं मल्यालम सुनूंगा तो समझ लेता हूँ लेकिन बात करना थोड़ा मुश्किल है मेरे पिता जी मेनन सर को जुबान दे रखे थे लेकिन उन्हें बचा नहीं पाए इसके वज़ा से मास्टर के बेटी की शादी रुप गई इस बात को लेकर पिता जी ने अपनी जान गवाँ दी आपको समझ आ रहा है समझ में आ रहा है मास्टर जी की मौत के बारे में बहुत देर से मुझे पता चला मेनन के मौत की खबर देर से मालूम होई ऐसा बोल रहा है समझ में आ गया है मास्टर चाहे किसी का भी कर्ण रोग दो लेकिन मेनन सर का पैसा लोटाना ऐसा मेरी मा बोली थी मा की तबियत ठीक नहीं है नहीं तो मा भी मेरे साथ में आती मेरे पिता जी को मेनन सर को जो पैसा देना था वो इसमें है ले लो फिर माधवन ने जो पैसा दिया था मैने पूछा था माधवन के बारे में गरेश उसे नहीं जानता है हां, रास्ते में इन्होंने मुझसे पूछा था, लेकिन माधवन कौन है ये में नहीं जानता हूं, हमने उन्हें कोई भी पैसा नहीं दिया था ये पैसा आपको मिलने वाला पैसा है, महरबानी करके ले लीजिए, ले लीजिए माजी, इसे रख लीजिए मा का फोन है, excuse me, hello? मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा है, बिना किसी रिष्टे के किसी माधवन ने आकर हमारी क्यों मदब की? मैनन को पैसा देने वाला और कोई हो सकता है क्या? नहीं, पल्ली में पैसे के लेन देन में किसी का सम्बन नहीं है, ये मैं जानती हूं हे भगवान, मेरे तो हाथ पेर काप रहे हैं, तुम्हें हिमत से काम लो, क्या करना है इस बारे में हम सूचेंगे, ठीक है मा, मेरा की शादी में यहां आकर तुम सब से मिलने के लिए ऐसा पिता जी बोले थे, ये मा बोल रही है, किसमत में नहीं है, क्या कर सकते हैं, सब उ जलता हूं माजी, अगर पिताजी के प्रदी इतना प्यार है, तो जितना जल्दी हो सके पैसे दो और जाओ, मीरा मैं, उन्होंने जो पूचा, उसमें क्या गलत है, हम लोगों को जो पैसे देने थे, वो तो आपने दे दिये हैं, फिर क्यों हमारी इज़त को निकालने के लिए खड़े हैं, चले जाना चाहिए आपको यहां से, अब तुम लोगों के दिल को शांती मिल गई न, उस दिन भाई ने बोला था, वो लोग धोके वाज हैं, तब तुम लोगों के जहन में ये बात नहीं गुसी, और अब, साथ में रहकर, वो लोग इतना बड़ा दोका देंगे, कभी सपने में भी नहीं सोचा था, ऐसा राजन भाई भी बोल रहे थे, माँ आपके चेहरे को देखने की हिम्मत नहीं है, इसलिए नहीं आये है, अगर माधवन होता तो ऐसा कुछ नहीं होता, सब को ये एक साथ मिल घर छोड़ने पर मजबूर कर दिया, हम भाई को ढूंड निका लेंगे, भाई पल्ली में कहीं तो है, गुरुजी जरूर जानते होंगे, माँ आप से मिलने के लिए कोई तो आया है, कौन है मैं नहीं जानता हूँ, कौन हो आप, मेरा नाम है कृष्णवारिया, और ये है म हम चेरतूर गाहों से आ रहे हैं, बैठिये, क्या है जो इतनी दूर आए, ये माधवन को मिलने वाला पैसा है, वही देने के लिए आए हैं हम, माधवन भाई यहां नहीं है, वो पल्ली गए हुए है, अभी तक वापस नहीं आए, पल्ली जाकर हम ढूंड कर ही आए हैं यह पर, तुम मेरे बेटे को ज़रूर लाना, बस रुकिये, बेटी, बेटी मेरा तुम कहा उतर कर जा रही हो, रुको रुको, माधव, माधव, मैं जानती थी, कि भगवान मेरा साथ नहीं छोड़ेंगे, मैं, नहीं, माधवन यहां कुछ मत बोलिए, मैं सब जानती हूँ, मीरा, आपको मैंने बहुत तकलिफ दी है, गल्ती हो गई, माफ कर तो, फिर से आपको गाउं आना होगा, नहीं, मीरा, मैं यहां खुश हूँ, बलकि बहुत खुश हूँ, सच में, तुम्हें पता है, ये बेजुबान प्राडी ही इस माधवन के दिल की बात को समझते हैं, मेरे हसने पर ये लोग भी खुश होते हैं, और रोने से, जीब से चाटकर मेरे आंसों को पोस्ते भी हैं इन से जदा मुझे कोई और नहीं समझ पाएगा, मैं इन्हें छोड़कर कहने ही जाओंगा माधव आपके मा की कहने पर ही मैं यहां आई थी आपके दिल के बाद जाने बिना ही मैंने, अपनी तरफ से उन्हें जबान दे दी है सब लोग आपसे माफी मांगने के लिए इंतिजार कर रहे हैं इस मा के उपर खुस्सा मत करो बेटा सब लोग तुम्हारी कम्यों को देखकर तुम्हें नोच रहे थे भरदाश नहीं कर पाई बेटा, तुम्हारा कैसे शुक्रियादा करूँ मेरी समझ के लिए मारा है भगवान का कीजे ममे कहां कहां नहीं ढूड़े हम लेकिन भगवान ने ढूण कर दे दिया ना बाई ज्यादा पड़े हैं उस गमण में कुछ तो बोल दिया होगा कोई बात नहीं, जो हुआ उसे भोल जाओ पहले जैसे सारे काम को लेकर आप ही चलाइए वो सब मुझे नहीं चाहिए सारा कारोबार तुम्ही लोग समभलो इतना ही काफी है क्योंकि अब मुझसे कुछ नहीं होने वारा साले साब, तब की परिष्थिती में हम लोग अंजाने में गलती कर बैठे मुझे माफ कर दो मुझे किसी के उपर कोई गुस्सा नहीं है जब मीरा ने आ की बोला तो मैं मिलने चला है, उनसे मिलने का दिल कर रहा था दिल में एक बोजी था, वो भी उतर गया दिल कॉप शांती मिल रही है अगर मैं भी यहां खड़ा हूँ तो बस एक अजनवी की जैसा माधो तुम्हारे आने की ख़वर को सुनकर तुमसे मिलने के लिए आए बादुन भाई ये गाउं छोड़कर जाने की बात कर रहे हैं अगर हमारी वजा से आप करजदार बन गे तो हम कुछ भी करके उसका उधार चुका देंगे लेकिन तुम यहां से मत जाओ तुम बारिश की पानी के तरह हो बाद हो तुम यहां से चले जाओगे तो यह जमेन बंजर हो जाएगी कबीरा खड़ा बाजार में मांगे सब की खैर ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर करते हैं टके की Azid झी ओधा भी की बालब की तुम के लग्म हो लग्म कर दोस्ती ओानी का दोस्ती जानी काहू से बालब